नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में 67th BPSC के लिए आधुनिक भारत का इम्पोर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करेंगे। सारे प्रश्न आपके BPSC के प्रीवियस ईयर पूछे हुए प्रश्न हैं। अगर आप इस पूरा वीडियो को ध्यान से देखते हैं तो आपके जो मॉडर्न इंडिया के 16 से 18 प्रश्न पूछे जाते हैं, सारे आपके जो प्रश्न इसी वीडियो से देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से जो है शुरू से लास्ट तक पूरा देखिएगा और लास्ट में आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। साथ में इसका पीडीएफ के लिए आप लोग Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पहला क्वेश्चन है कि पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? तो पुर्तगाली उपनिवेश का जो है प्रथम वायसराय भारत में अल्मीडा हुआ। कौन हुआ? अल्मीडा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो अल्मीडा है, फ्रांसिस्को दी अल्मीडा, इसका कार्यकाल कब से कब तक रहता है? तो 1505 से 1509 तक इसका कार्यकाल रहता है। साथ में आपको ध्यान रखना है कि फ्रांसिस्को दी अल्बुकर्क जो है भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक है। पुर्तगाली भारत में आते कब हैं? तो भारत में सबसे पहले वास्को डी गामा आता है। कब आता है? चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आता है। और कहाँ पर आता है? केरल के कालीकट बंदरगाह पर आता है, जिसका उस समय जो कालीकट बंदरगाह है उसके शासक थे जमोरिन, उन्होंने वास्को डी गामा का स्वागत किए थे। ठीक है, तो इतना आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? तो बंगाल की खाड़ी में जो है समुद्री डकैती हेतु जो है हुगली का प्रयोग पुर्तगाली करते थे, पुर्तगाली। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अंग्रेजों में से किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? तो इंग्लिश खान और फिरंगी खान की उपाधि से जहांगीर ने सम्मानित किया था हॉकिंग्स को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1608 ईस्वी में जो है जहांगीर के आगरा कोर्ट में पहुंचा था हॉकिंग्स। साथ में याद रखना है कि जो जहांगीर है वो हॉकिंग्स को 400 का मनसब दिया था। ठीक है, 400 का मनसब दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? कहीं पर 1612 मिलेगा, कहीं पर 1613। ठीक है, दोनों सही है। तो भारत में जो है 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो सूरत में। ठीक है, सूरत में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की? तो पटना में जो है डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी पहली फैक्ट्री 1632 ईस्वी में स्थापित की, 1632 ईस्वी में पटना कॉलेज के उत्तरी इमारत में। ठीक है, पटना कॉलेज के उत्तरी इमारत में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तात्कालीन कारण था? जो कर्नाटक युद्ध हुआ था किसके किसके बीच में हुआ था? तो अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। तत्कालीन कारण था कि अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण कर लेने के कारण हुआ था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कर्ना जो प्रथम कर्नाटक युद्ध कब से कब तक हुआ था? तो 1746 से 48 के बीच में हुआ था, 46 से 48 के बीच में हुआ था। जो आपके कर्नाटक का युद्ध था किस संधि के माध्यम से समाप्त हो गया था? तो आपको ध्यान रखना है ए ला सपाल की संधि के माध्यम से, ए ला सपाल की संधि के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1760 का प्रसिद्ध वंडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? तो अंग्रेजों द्वारा जो है ये लड़ा गया था फ्रांसीसियों के खिलाफ, ठीक है, फ्रांसीसियों के खिलाफ। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें फ्रांसीसी की पराजय हुई थी, ठीक है, इसमें फ्रांसीसी की पराजय हुई थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था? तो ये हराया था आपके थॉमस वेस्ट ने, ठीक है, थॉमस वेस्ट ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब कब हराया था? तो 1611 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। ये यूपीएससी का भी पूछा हुआ सवाल है कि उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को जो है सर्वोत्तम सोरा और अफीम का उत्पादन होता था। तो बिहार से, ठीक है, बिहार से। जो सोरा है इसका इस्तेमाल बम बनाने में किया जाता था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? अपना बिहार था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया? तो इलाहाबाद की संधि के बाद जो है रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का दीवान किसे बनाता है? तो बनाता है मोहम्मद रजा, मोहम्मद रजा खान को, ठीक है, मोहम्मद रजा खान को। इलाहाबाद की संधि होता कब है? तो 1765 ईस्वी में जो है इलाहाबाद की संधि होता है, ठीक है, 1765 ईस्वी में। और किसके किसके बीच में होता है? तो आपको ध्यान रखना कि जो इलाहाबाद की दो संधि होती है, एक होती है मुग़ल शासक और अंग्रेज़ों के बीच में होती है, और दूसरा होता है कि जो अवध का नवाब है और अंग्रेज़ों के बीच में होता है, ठीक है। साथ में आपको ध्यान रखना है कि जब मुग़ल से होता है तो जो अंग्रेज़ हैं उनको 26 लाख रुपया देते हैं, किस लिए? कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मुग़ल शासक दे देता है अंग्रेज़ों को। साथ में जो मुग़ल है उससे जो है तिरपन लाख रुपया अंग्रेज लेता है प्रशासन चलाने के लिए, ठीक है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और जो अवध के नवाब हैं उनसो उनसे जो है 50 लाख रुपया हर्जाना लिया जाता है युद्ध हर्जाना के तौर पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की, तो कब प्रदान की थी? 12 अगस्त 1765 को, ठीक है, 12 अगस्त 1765 को, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता है कि उसके साम्राज्य की सीमा थी। ये जो क्वेश्चन पूछा गया ये क्वेश्चन ही आपके गलत है। जो यहाँ पर बोला गया है मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर यहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर होगा शाह आलम द्वितीय, ठीक है, शाह आलम द्वितीय। तो ये क्वेश्चन ही गलत हो जाएगा। अगर यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के बारे में कहा जाता है कि उसके साम्राज्य की सीमा है, तो उसके जो साम्राज्य की सीमा है चांदनी चौक से पालम तक हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर बहादुर शाह ही रहेगा तो गलत हो जाएगा, क्योंकि BPSC इस क्वेश्चन को हटा दिया था, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है कि रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था, तो किससे प्राप्त किया था? शाह शुजा से, ठीक है, शाह शुजा से, ये अफगानिस्तान के शासक थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी बनाई, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ पर बनाई थी? तो श्रीरंगपट्टनम में बनाई थी, ठीक है, श्रीरंगपट्टनम में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की? तो टीपू सुल्तान के साथ की थी, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो 1790 से 92 के बीच में हुआ था, जिसमें टीपू सुल्तान की पराजय हुई थी, टीपू सुल्तान की पराजय हुई थी। उसके बाद जो टीपू सुल्तान की आधा राज है अंग्रेज़ों के द्वारा ले लिया गया था, ठीक है, अंग्रेज और उनके जो भी साथी थे हैदराबाद और मराठा के द्वारा आधा राज ले लिया गया था टीपू सुल्तान से। साथ में युद्ध हर्जाना के तौर पर जो है 3 करोड़ रुपया जुर्माना लगाया गया, और जब तक 3 करोड़ रुपया जो है हैदर अली अंग्रेज को नहीं देते हैं तब तक उनके दो बेटों को जो, जो अंग्रेज है बंधक बना लिया था। इतना आप सभी को याद रखना है। अच्छा, ये भी याद रखिएगा कि सत्रह सौ जो नब्बे से बानवे के बीच में जो है उस समय अंग्रेज के गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। कौन थे? लॉर्ड कॉर्नवालिस, नाम याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? ये BPSC का दो बार रिपीटेशन क्वेश्चन पूछा गया है। ठगों का उन्मूलन जो है किसके नेतृत्व में हुआ था? तो कैप्टन स्लीमैन के नेतृत्व में, ठीक है, कैप्टन स्लीमैन के नेतृत्व में हुआ था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो बंगाल में जो है द्वैध शासन प्रणाली रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा लागू की गई थी। और कब लागू की गई थी? तो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। और समाप्त कब कर, कर दी गई? सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में।
सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में, और किसके द्वारा? वारेन हेस्टिंग के द्वारा समाप्त कर दी गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है कि द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? तो जो द्वैत शासन का जनक है सर लियोनिल कर्टिस को माना जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, सर लियोनिल कर्टिस को माना जाता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई? तो भारत में जो है प्रथम रेलवे लाइन लॉर्ड डलहौजी के समय बिछाई गई, लॉर्ड डलहौजी के समय बिछाई गई। और कब बिछाई गई? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। कहाँ बिछाई गई? बम्बई से थाने के बीच में, ठीक है, बम्बई से थाने के बीच में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ में आपको ध्यान रखना है कि दूसरी रेलवे लाइन जो है कलकत्ता से रानीगंज के बीच में बिछाई गई, और कब बिछाई गई? अठारह सौ चौवन ईस्वी में, अठारह सौ चौवन ईस्वी में। जिनको देखिए जिनको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो आप लोग Telegram group join कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आप लोग वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा, अगर आपको हेल्पफुल लगता है तभी कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंगेर का बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो मुंगेर का जो है बरहिया ताल विरोध का मेन उद्देश्य था बकासत भूमि की वापसी की मांग, ठीक है, बकासत भूमि की वापसी की मांग। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये हुआ कब था? तो 1935 ईस्वी में हुआ था, 1935 ईस्वी में हुआ था। और इसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो कार्यानंद शर्मा इसके नेतृत्वकर्ता थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन में जो है भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। कौन था? Lord Canning. East India company के द्वारा जो नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। भारत का प्रथम वाइसराय कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था। सारे का जो आंसर हो जाएगा सी होगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कब शामिल की गई थी? दिसंबर अठारह सौ छप्पन को, ठीक है, दिसंबर अठारह सौ छप्पन को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया? तो कुंवर सिंह। आपको बता देते हैं कि कुंवर सिंह से बिहार के जो BPSC एग्जाम होता है एक क्वेश्चन फिक्स होता है, ठीक है, एक क्वेश्चन आपको फिक्स होता है, आपको लैंग्वेज चेंज कर करके क्वेश्चन देते रहेगा, लेकिन आंसर सेम ही होगा, वीर कुंवर सिंह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो बिहार में जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व कुंवर सिंह ने किया, ठीक है, कुंवर सिंह ने किया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया? तो वीर कुंवर सिंह, वीर कुंवर सिंह। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि कुंवर सिंह राजा थे, जो वीर कुंवर सिंह है वो राजा थे, कहाँ के राजा थे? तो जगदीशपुर के राजा थे, ठीक है, जगदीशपुर के राजा थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो वीर कुंवर सिंह है इनका जन्म जो है कब होता है? तो इनका जन्म सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में होता है, ठीक है, सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में होता है। और इनकी मृत्यु कब हो जाती है? तो इनकी मृत्यु जो है अठारह सौ अंठावन ईस्वी में हो जाती है। इनका जन्म कहाँ होता है? तो बिहार के शाहाबाद जिले में होता है, बिहार के शाहाबाद जिले में होता है। इतना आप सभी को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद है कि कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए? किस जगह शामिल हुए? तो आरा में शामिल हुए। कहाँ पर? आरा में शामिल हुए थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया? तो आपको ध्यान रखना है नाना साहेब कानपुर से, बेगम हजरत महल लखनऊ से, मौलवी अहमदुल्ला दुल्लाह फैजाबाद से, बेगम निजत महल, जो बेगम निजत महल हैं ये आपके बहादुर शाह की पत्नी है, ठीक है, तो इन्होंने भी भाग लिया था। तो सारे आपके ऑप्शन सही है, तो उपरोक्त में से एक से अधिक आंसर हो जाएगा, ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता थे, तो कौन थे? राजपूत कुंवर सिंह, ठीक है, राजपूत कुंवर सिंह। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था, तो कौन आपके केंद्र था? जगदीशपुर केंद्र था, ठीक है, जगदीशपुर। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था मौलवी अहमदुल्ला शाह था, ठीक है, मौलवी अहमदुल्ला शाह, ये फैजाबाद से आपके संबंधित है। अंग्रेजों द्वारा जो है इन पर पचास हज़ार का इनाम रखा था कि जो भी पकड़ेगा उसको पचास हज़ार रुपया दिया जाएगा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उस समय पचास हज़ार बहुत ज़्यादा रकम था। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा? तो आपको ध्यान रखना है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को जो है अपने आंखों से किस उर्दू कवि ने देखा था? तो मिर्ज़ा गालिब ने देखा था, ठीक है, मिर्ज़ा गालिब ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था? तो ईसाई धर्म फैलाने के लिए कंपनी के अधिकारियों के प्रयास तो सही बात है, जहाज पर यात्रा करने के लिए सिपाहियों को आदेश ये भी सही है, भत्ते की रोकथाम ये भी सही है, अधिकारियों की अक्षमता, अधिकारियों की अक्षमता नहीं क्षमता था, ठीक है, तो डी आपके गलत हो जाएगा, ठीक है, बाकी तीनों सही है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो खेतिहर तो भाग लिया था, साहूकार भाग नहीं लिया था, कृषक भाग लिया था, जमींदार जमींदार भाग नहीं लिया था, ठीक है, जमींदार भाग नहीं लिया था। तो कौन कौन भाग नहीं लिया है? दो और चार, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपके सही है? तो पढ़ लीजिए सारे कथन को आप एक बार। अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमरांव और हटवा के महाराजाओं ने और उनके साथी जमींदारों ने आदमी तथा पैसे से अंग्रेजों की मदद की, तो सही बात है, आदमी और पैसा दोनों से मदद की। जबकि दूसरा ऑप्शन में कि कि सिर्फ आदमी से मदद की, पैसे से नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। उसके बाद है कि सी वाला ऑप्शन कि अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमरांव और हटवा के महाराजाओं और उनकी साथी जमींदारों ने पैसे से अंग्रेजों की मदद की, आदमियों से नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो दरभंगा, डुमरांव, हटवा के महाराजाओं ने जो है अंग्रेज़ों को पैसा और आदमी दोनों से मदद किया था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे ध्यान रखिएगा, very very important question. Lucknow में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था? तो बेगम ऑफ अवध, बेगम हजरत महल के नेतृत्व में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लखनऊ में जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा दबाया गया था? तो कैंप बेल के द्वारा, ठीक है, कैंप बेल के द्वारा दबाया गया था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो क्या कारण था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है असफल हो गया? तो आपको ध्यान रखना है किसी समान योजना और केंद्रीय संगठन की बहुत ज़्यादा कमी थी, ठीक है, जब मन तहाँ आपके आंदोलन कर दिया, जब मन तहाँ कहीं शांत बैठ गया, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर समझिए भारत के मैप के हिसाब से, जैसे कि अगर कोई पंजाब में एक बार कोई आंदोलन किया तो जो उत्तर प्रदेश वाला है चुपचाप बैठा हुआ है, और कोई अगर मान लीजिए हिमाचल प्रदेश में किया तो जो आपके बिहार वाला है वो चुपचाप बैठा हुआ है। अगर सब मिलकर साथ में एक बार आंदोलन करता तो जो आपके अंग्रेज हैं उनको भारी दिक्कत का सामना करना पड़ जाता भारत में। हो सकता है इनको भारत से अपना बोरिया बिस्तर समेट के जाना भी पड़ सकता था, लेकिन भारतीयों ने ऐसा किया नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विचार कीजिए कथन का और कारण का है। अठारह सौ सत्तावन में जो है प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा, तो सही बात है। बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जन सहयोग नहीं मिला और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने से कतरा रहे, तो ये भी सही बात है। देखिए जो कारण है और कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, क्योंकि जो रियासत के शासक थे उन्होंने साथ नहीं दिया, इसीलिए जो है अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था असफल हो गया, ठीक है। जो एक तरीके से स्वतंत्रता संग्राम था वो असफल हो गया। तो दोनों सही है और कारण जो है कथन की सही व्याख्या भी कर रहा है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की, तो एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को, ठीक है, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत को जो है सीधे अब ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया एक नवंबर अठारह सौ अंठावन से। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया, तो गोरखा से, सिख से और पंजाबी उत्तरी प्रांत से किया, ठीक है, गोरखा से, सिख से, पंजाबी उत्तरी प्रांत से किया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? तो सर जेम्स आउटट्रम एवं डब्ल्यू टेलर के द्वारा जो है बोला गया कि अठारह सौ सत्तावन के जो विद्रोह है एक षड्यंत्र था। क्या था? एक षड्यंत्र था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नवगठन से संबंधित है? तो पील आयोग संबंधित है, पील आयोग। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पील आयोग के सिफारिश के द्वारा ये बोला गया कि जो अंग्रेज सैनिक पैंतालीस हज़ार हैं उसे कर दिया जाए पैंसठ हज़ार, ठीक है। जो भारतीय सैनिक दो लाख अड़तीस हज़ार हैं उसे कर दिया जाए एक लाख चालीस हज़ार। साथ में जो बंगाल में पुलिस का अनुपात है कितना करने के लिए बोला गया, बंगाल में बोला गया कि एक अंग्रेज पर दो भारतीय होंगे, मतलब कि एक अनुपात दो होगा। और बम्बई और मद्रास में बोला गया कि एक अंग्रेज पर तीन भारतीय पुलिस होंगे, ठीक है। इसे आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नील विद्रोह किसके बारे में था? रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी। रैयत नील की खेती करना चाह रहे थे पर उन्हें ज़बरदस्ती रोका जा रहा था। रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर उसमें उनसे एक अमान्य मूल्य पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी। देखिए ए भी सही है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा सही उत्तर है सी है, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी, सही बात है। और सी में क्या लिखा गया कि रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर उनसे एक अमान मूल्य पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी। ज़्यादा सही कौन हो जाएगा, सी, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो जो नील दर्पण है उसके लेखक हैं दीनबंधु मित्र, दीनबंधु मित्र हैं, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दीनबंधु। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है और सरकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार माना जाता है।
तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या था कि जो किसान है, किसान, ठीक है, किसान है, सीधे अंग्रेज के साथ इसका संबंध हो गया। अब जो है राजस्व कौन वसूलेगा? सीधे राजस्व आपके अंग्रेज वसूलेगा किसान से रैयतवाड़ी व्यवस्था में। और भारत के इक्यावन परसेंट इलाके पर जो है रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू थी, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है इसका जनक कौन माना जाता है? तो मुनरो को इसका जनक माना जाता है। रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू कब हुआ था? सत्रह सौ बानवे ईस्वी में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू हुआ था। और किस किस इलाके में लागू हुआ था? तो मद्रास, बम्बई, कर्नाटक के कुर्ग और असम के इलाके में जो है रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू हुआ था। जमींदारी प्रथा जिसको बोलते हैं अस्थायी बंदोबस्त भी बोला जाता है, यह कब लागू होता है? तो अस्थायी बंदोबस्त जो है सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश के वाराणसी इलाके में लागू होता है। टोटल आपके उन्नीस परसेंट इलाके पर जो है जमींदारी व्यवस्था लागू होती है, जिसे अस्थायी बंदोबस्त बोला जाता है। ठीक है, तो आप सभी इतना याद रखिएगा। और साथ में जो जमींदारी व्यवस्था है, अस्थायी बंदोबस्त है, इसका जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस को इसका जनक माना जाता है। नेक्स्ट है कि पागल पंथ की स्थापना किसने की? तो जो पागल पंथ है इसकी स्थापना करम शाह ने किया था, करम शाह ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है जो पागल पंथ है ये आपके अर्ध धार्मिक संप्रदाय था। पागल पंथ एक क्या था? अर्ध धार्मिक संप्रदाय था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फराजी कौन थे? फराजी जो है शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। ठीक है, जो फराजी हैं हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ में आपको ध्यान रखना है कि फराजी लोग जो हैं बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्लाह द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि फरैजी आंदोलन की शुरुआत किसने की? तो हाजी शरीयतुल्लाह ने। ठीक है, हाजी शरीयतुल्लाह ने, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कूका आंदोलन को किसने संगठित किया? तो जो कूका आंदोलन है उसे संगठित किया था गुरु राम सिंह। ठीक है, गुरु राम सिंह, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब कब संगठित किया था? तो अठारह सौ चालीस ईस्वी में इसका इसे संगठित किया था, अठारह सौ चालीस ईस्वी में। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ पचहत्तर के दक्कन के दंगे का तात्कालीन कारण क्या था? तो महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज दर लिया जा रहा था, इसीलिए। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित की थी? तो स्थापित की गई थी वासुदेव बलवंत फड़के के द्वारा। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी BPSC का पूछा हुआ सवाल, सारे क्वेश्चन BPSC के पूछे हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कि रामोसी विद्रोह सही रूप से किस भौगोलिक इलाके में हुआ था? तो जो रामोसी विद्रोह है आपके पश्चिमी घाट में हुआ था। ठीक है, पश्चिमी घाट में हुआ था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब हुआ था? अठारह सौ बाईस ईस्वी में जो है रामोसी विद्रोह हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बघेरा विद्रोह कहाँ हुआ? तो जो बघेरा विद्रोह है यह बड़ोदरा में हुआ था, ठीक है, बड़ोदरा में हुआ था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब हुआ था? तो 1818 में हुआ था, 1818 में हुआ था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम क्या है? तो उस जनजाति का नाम है खोंड। क्या नाम है? खोंड। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है कि 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया है? तो 1855 ईस्वी में जो है संथालों ने मेजर बारो को हराया था, मेजर बारो को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया, तो मुंडाओं ने विद्रोह कब खड़ा किया? तो जो सबसे नज़दीकी आंसर इसमें हो जाएगा डी हो जाएगा, ठीक है, अठारह सौ पंचानवे। लेकिन जो एग्जैक्ट आपको साल याद रखना है अठारह सौ निन्यानवे, अठारह सौ निन्यानवे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा है? तो जो उलगुलान विद्रोह है ये बिरसा मुंडा से जुड़ा हुआ है, ठीक है, बिरसा मुंडा से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा था? तो जो बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र था आपके रांची था, रांची। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि भागलपुर से लेकर जो है रांची तक के क्षेत्र जो है बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र था। नेक्स्ट है कि 1899 से 1900 ईस्वी के उन्नीस, उन्नीस सौ ईस्वी की मुंडा क्रांति का नेता कौन था? तो जो मुंडा क्रांति है उसका नेता आपके था बिरसा मुंडा। कौन था? बिरसा मुंडा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आसपास देखिए बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है, थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा आप लोग भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? तो बिरसा मुंडा जो है झारखंड के पक्ष में थे, ठीक है, झारखंड बनाने के पक्ष में थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ? तो जो बुद्धो भगत के नेतृत्व में जो है कोल विद्रोह सिंहभूम इलाके में हुआ था, सिंहभूम इलाके में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सिंहभूम इलाका आपके झारखंड का इलाका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हौज विद्रोह हुआ, जो हौज विद्रोह कब हुआ था? तो 1820 से 21 के बीच में हुआ था हौज विद्रोह। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया? तो किस स्थान पर किया था? तो आपको ध्यान रखना है, इसमें देख लीजिए, बिहार में तो किया था और सिंध में भी किया है, तो ए और ई, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, एक से अधिक सही हो जाएगा, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की? तो आपको ध्यान रखना कि हैदराबाद का जो निज़ाम है कभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ बगावत नहीं की, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अफ़गानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाया था? तो अफ़गानिस्तान के प्रति जो है आक्रामक नीति जो है अपनाया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड लिटन के द्वारा अपनाया गया था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द कर दिया था? तो जो 1878 का जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था इसे रद्द किया गया था लॉर्ड रिपन के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड रिपन के द्वारा। लाया किसके द्वारा गया था? तो लाया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा, लाया गया था लॉर्ड लिटन के द्वारा, रद्द किया गया लॉर्ड रिपन के द्वारा। और कब रद्द किया गया? तो अठारह सौ बिरासी ईस्वी में रद्द किया गया था, ठीक है, अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। नेक्स्ट है कि अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? तो जो अस्थायी बंदोबस्त है वो जमींदारों के साथ में किया गया था। और कब हुआ था? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। और बंगाल, बिहार, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश के वाराणसी तक हुआ था। और इसके जो अस्थायी बंदोबस्त हैं इसके जनक कौन माने जाते हैं? तो कॉर्नवालिस इसके जनक माने जाते हैं। नेक्स्ट है कि बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण क्या था कि कंपनी चाहती थी कि राजस्व जो है अस्थिर हो जाए, इसीलिए। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राजस्व हो, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खाली स्थान में बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल किराएदारी अधिनियम द्वारा दिया गया। तो आपको ध्यान रखना कि 1885 में बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल किराएदारी अधिनियम द्वारा दिया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी। तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा, ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की? तो जो अमृत बाजार पत्रिका है इसकी स्थापना की गई है शिशिर कुमार घोष के द्वारा, ठीक है, शिशिर कुमार घोष के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो अमृत बाजार पत्रिका है इसकी स्थापना मोतीलाल घोष एवं शिशिर कुमार दोनों मिल के किए थे। और कब किए थे? तो अठारह सौ अड़सठ में, अठारह सौ अड़सठ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीति का प्रचारक था? तो लीडर जो आपका है उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लीडर समाचार पत्र है इसका संपादक मदन मोहन मालवीय है। आज थोड़ा देखिए बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है, तो आप लोग किसी तरीके से आज मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। आज वीडियो जल्दी भी ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। नेक्स्ट है कि 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया? तो किस वर्ग को मुख्यतः जो आकर्षित किया था? तो बुद्धिजीवी को आकर्षित किया था, नारी नगरीय उच्च जातीय इसे भी आकर्षित किया था। उसके बाद निर्धन सर्वसाधारण वर्ग को इसे भी आपके आकर्षित किया था। उदार रजवाड़े इसे आकर्षित नहीं किया था। तो इसमें से सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो भारतीय पुनर्जागरण के जो पिता हैं राजा राम मोहन राय हैं, राजा राम मोहन राय। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। प्रथम आधुनिक पुरुष तथा युगदूत कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन जो है आत्मीय सभा के संस्थापक थे? जो आत्मीय सभा है इसका संस्थापक हैं राजा राम मोहन राय, ठीक है, राजा राम मोहन राय हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। तो जो राजा राम मोहन राय हैं इनके द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में की गई। कब की गई? 1828 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सती को गैर कानूनी किसने घोषित किया? तो जो सती प्रथा है इसे गैर कानूनी घोषित किया गया है लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा किया गया। और कब किया गया? तो आपको ध्यान रखना है कि अठारह सौ उनतीस में नियम सत्रह के तहत, नियम सत्रह के तहत। और आपको ध्यान रखना है कि जो अठारह सौ उनतीस में लागू हुआ था केवल बंगाल में लागू हुआ था, केवल बंगाल में लागू हुआ था, जबकि बम्बई और मद्रास में कब लागू होता है? तो बम्बई और मद्रास में जो है अठारह सौ अस्सी में लागू होता है, अठारह सौ अस्सी में। ये दोनों याद रखिएगा, आपसे स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो जो प्रार्थना समाज है उसके संस्थापक हैं आत्माराम पांडुरंग, आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो आपकी प्रार्थना समाज है इसकी स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में जो है प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी केशव चंद्र सेन की प्रेरणा के, के द्वारा, ठीक है, केशव चंद्र, केशव चंद्र सेन की प्रेरणा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। तो नव हिंदूवाद के जो है सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? तो स्वामी विवेकानंद थे। कौन थे? स्वामी विवेकानंद। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इनमें से किसने जो है अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया? तो भाग लिए थे स्वामी विवेकानंद, ठीक है, स्वामी विवेकानंद। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की किस वर्ष की? तो स्वामी विवेकानंद ने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है अठारह सौ संतानवे ईस्वी में की थी, अठारह सौ संतानवे ईस्वी में की थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित, तो आपको ध्यान रखना है दयानंद सरस्वती, सरस्वती क्या देती हैं? आय देती हैं, तो आर्य समाज, ठीक है, सरस्वती क्या देती हैं? आय देती हैं, तो आर्य समाज, इस तरीके से हम लोग इसे याद कर सकते हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की? आपको ध्यान रखना है सत्यशोधक, जो सत्य क्या होता है, सत्य मीन्स होता है फूल होता है, क्या होता है, जो सत्य मीन्स फूल होता है ना, सत्य मीन्स फूल, तो ज्योतिबा फूले, ठीक है। किसने जो 1873 में जो है सत्यशोधक समाज की स्थापना की, इसमें बहुत ज़्यादा आप लोग कंफ्यूज होते होंगे, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सत्य मीन्स क्या होता है, फूल, मतलब ज्योतिबा फूले, इस तरीके से इसे याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की, मतलब क्या सत्य मीन्स क्या होता है, फूल, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की, तो मैडम एच पी व्लाटवेस्की ने, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है इसकी स्थापना कब की गई थी, 1875 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। और इस बात को आपको ध्यान रखना है कि भारत में जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थापित किया जाता है, तो भारत में इसका हेडक्वार्टर जो अठारह सौ बिरासी ईस्वी में जो है मद्रास के अडियार में, मद्रास के अडियार में जो है स्थापित किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष थी श्रीमती एनी बेसेंट, और ये कब बनती है, 1917 ईस्वी में, 1917 ईस्वी में कलकत्ता अधिवेशन में, ठीक है, कलकत्ता अधिवेशन में बनती हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर पूछेगा कि प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन है कांग्रेस की, तो सरोजिनी नायडू। ये कब बनती हैं, तो सरोजिनी नायडू बनती हैं 1925 में और कानपुर अधिवेशन में अध्यक्ष बनती है, ठीक है, कानपुर अधिवेशन में ये अध्यक्ष बनती हैं, ठीक है। ये बात समझ गया कि प्रथम भारतीय महिला जो कांग्रेस के अध्यक्ष बनी तो सरोजिनी नायडू। अगर पूछेगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला तो श्रीमती एनी बेसेंट। अगर पूछ देगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की दूसरी महिला अध्यक्ष कौन बनी है तो सरोजिनी नायडू। तीनों चीज़ को ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि भारत में नारी नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ, तो किनकी प्रेरणा से जो है भारत में नारी आंदोलन प्रारंभ हुआ था, तो ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से, ठीक है, ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रार्थना समाज, यंग इंडिया, लोकहितवादी, सत्यशोधक समाज, रहनुमाई मजदेवसन सभा के लिए निम्नलिखित विकल्पों में से सही संयोजन पहचानिए। तो प्रार्थना समाज जो है, प्रार्थना समाज को आत्मारंग, पांडुरंग, यंग इंडिया मोहन दास करमचंद गांधी, लोकहितवादी गोपाल हरि देशमुख, उसके बाद है आपको बताया था ना सत्य शोधक, मतलब सत्य मीन्स क्या होता है, फूल, तो ज्योतिबा फूले, उसके बाद रहनुमाई मजदेवसन, नौरोजी फुरदौनजी, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाई धोबी बंद सामाजिक बाइकॉट का एक स्वरूप था जो 1919 में, जो 1919 में जो है किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था, ठीक है। 1919 में जो है किसानों द्वारा प्रतापगढ़ जिले में चलाया गया था, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया? तो 1900 में पारित किया गया था, 1900 में पारित किया गया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके माध्यम से बोला गया था कि कृषकों की भूमि जो है अब गैर कृषकों को ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, जो कृषक हैं उनकी भूमि को जो है गैर कृषकों के पास जो ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा इस अधिनियम के द्वारा, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो जो अवध के एका आंदोलन था उसका उद्देश्य था, उद्देश्य था कि लगान का नगद में परिवर्तन, लगान का नगद में परिवर्तन था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एका आंदोलन हुआ कब था? तो 1921 से 22 के बीच में जो है एका आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट है कि स्वामी सहजानंद का संबंध था बिहार के जनजातीय आंदोलन, बिहार के जातीय आंदोलन, बिहार के किसान आंदोलन के साथ। तो सही बात है कि बिहार के किसान आंदोलन के साथ जो है स्वामी सहजानंद का संबंध था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वामी सहजानंद निम्न में से किससे संबंधित थे? तो जो स्वामी सहजानंद हैं वो किससे संबंधित हैं? बिहार में किसान आंदोलन से, बिहार में किसान आंदोलन से। जो स्वामी सहजानंद हैं इनके बारे में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप लोग इनके बारे में सारा कुछ पढ़ लीजिएगा, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? तो चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से जो है बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े जुड़े हुए थे राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी बनते हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है, किससे संबंधित है? वारेन हेस्टिंग से संबंधित है सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति। तो सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति कब से कब तक लागू रही? तो आपको ध्यान रखना है 1765 से 1813 तक, ठीक है, 1765 से 1813 के बीच में लागू रही, तो ए इसका राइट आंसर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया? तो वारेन हेस्टिंग ने समाप्त किया, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वारेन हेस्टिंग के कार्यकाल में जो है 1772 में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ने दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया तथा कलकत्ता परिषद तथा उनके प्रधान को आज्ञा दी कि वह स्वयं दीवान बने और बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा के प्रबंधन को अपने हाथ में ले ले, ठीक है। नेक्स्ट है और लास्ट क्वेश्चन आपके कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? तो पेशवा बाजीराव द्वितीय था, पेशवा बाजीराव द्वितीय, तो ए इसका राइट आंसर। देखते हैं पहला क्वेश्चन, महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी नियुक्त किया गया? तो कब नियुक्त किया गया था? तो महारानी विक्टोरिया को जो है भारत की सम्राज्ञी 1877 में नियुक्त किया गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि कैसर हिंद की उपाधि से भी सम्मानित किया गया था महारानी विक्टोरिया को, ठीक है। और दिल्ली में एक जो है दरबार का आयोजन किया गया था 1877 में। उस समय जो है जो आपके वायसराय कौन थे? तो जो वायसराय थे लिट्टन थे, ठीक है। लिट्टन उस समय वायसराय थे, याद रखिएगा। भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड लिट्टन। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना किसने की? तो बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना जो है फिरोज शाह मेहता, के टी तैलब और तैयब जी ने की है, तीनों मिलकर किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा एक से अधिक, ठीक है, ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, जबकि डब्ल्यू सी बनर्जी इसमें शामिल नहीं थे। नेक्स्ट है कि भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो इंडियन एसोसिएशन है इसकी स्थापना कब की जाती है? 1876 में की जाती है, 26 जुलाई 1876 को, और आनंद मोहन के सहयोग से, ठीक है, आनंद मोहन के सहयोग से कोलकाता में की जाती है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी, तो राष्ट्रीय कांग्रेस से जो पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता थी, ठीक है, association Indian association of Calcutta. तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना कब की जाती है? तो 26 जुलाई 1876 को, ठीक है, 26 जुलाई 1876 को। और इसका संस्थापक कौन है? सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस हैं। नेक्स्ट है कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया था? तो 1874 में हटाया गया था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि सिलहट में जो है असिस्टेंट मजिस्ट्रेट के पोस्ट पर यह पोस्टिंग थी इनकी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी की। नेक्स्ट है कि राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो राम मोहन राय थे, ठीक है, राम मोहन राय थे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि मद्रास महाजन सभा की स्थापना किस वर्ष की गई? तो मद्रास महाजन सभा की स्थापना जो है अठारह सौ चौरासी में की गई, ठीक है, अठारह सौ चौरासी में की गई। और किसके द्वारा की गई है? तो लिख लीजिएगा, राघवाचारी, बी राघवाचारी पहला, और दूसरा आपके हैं जी सुब्रमण्यम, और तीसरा है पी आनंद चार्लू, ठीक है, पी आनंद चार्लू। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? तो बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कांग्रेस की स्थापना कब की जाती है? तो अठारह सौ पचासी ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना की जाती है। और किसके द्वारा की जाती है? ए ओ ह्यूम के द्वारा की जाती है। कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी जो है कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष हैं।
नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई तो किस वर्ष की गई? अठारह सौ पचासी में की गई, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी तो किसके द्वारा की गई थी? ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी, ए ओ ह्यूम के द्वारा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक एक असैनिक सेवक थे, ठीक है, एक असैनिक सेवक थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि जो ए ओ ह्यूम थे ये आपके आई ए एस थे, रिटायर आई ए एस थे, ठीक है, रिटायर आई ए एस थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन मुंबई में होता है, मुंबई में होता है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता जो है दादा भाई नौरोजी ने की, दादा भाई नौरोजी ने की, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो कलकत्ता में इसका आयोजन हुआ था, कलकत्ता में। और कब हुआ था? अठारह सौ छियासी में, ठीक है, अठारह सौ छियासी में। इतना आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की? तो उन्नीस सौ चौबीस के बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, उन्नीस सौ चौबीस के बेलगांव अधिवेशन की, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बेलगांव अधिवेशन की। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है गांधी जी वाला, ठीक है। नेक्स्ट है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? इंडियन नेशनल कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू हैं। कौन है? सरोजिनी नायडू, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब बनती हैं? तो उन्नीस सौ पच्चीस में, ठीक है, उन्नीस सौ पच्चीस में, और कानपुर अधिवेशन में बनती हैं। अगर पूछा जाएगा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की पूछा जाएगा कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो है प्रथम महिला अध्यक्ष कौन है, तो हो जाएगा आंसर इसका श्रीमती एनी बेसेंट, ठीक है, श्रीमती एनी बेसेंट। और श्रीमती एनी बेसेंट जो है ये कब बनती है कांग्रेस के अध्यक्ष? तो उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में बनती हैं, कलकत्ता अधिवेशन में। इसे आपको नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ था यह पटना के बांकीपुर में हुआ था, ठीक है, बांकीपुर में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हुआ था, उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हुआ था। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो R N Mudholkar, R N Mudholkar जो हैं इसके अध्यक्ष थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछा जाएगा क्योंकि BPSC का अपना बिहार का सवाल है इसीलिए, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुस्तक poverty and un British rule in India किसने लिखी है? तो पुस्तक जो है poverty and un British rule India, ये पुस्तक लिखी गई है दादा भाई नौरोजी के द्वारा, ठीक है, दादा भाई नौरोजी के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था और ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। ये किसका कथन है? तो यह कथन आपके है सर सैयद अहमद का, ठीक है, सर सैयद अहमद का यह कथन है कि कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था। यह कथन किसका है? तो सर सैयद अहमद का यह कथन है, इसे आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहती होगी कि इसके शांतिप्रिय निर्धन के लिए इसका सहयोग सहायक बनूं। ये किसका कथन है? तो ये कथन आपके है लॉर्ड कर्जन का, ठीक है, लॉर्ड कर्जन का ये कथन है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनके द्वारा बोला गया था कि मुझे विश्वास है कि कांग्रेस जो है अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा भारत में रहते होगी कि इसके शांति प्रिय निर्धन के लिए इसका सहायक बनूं, ठीक है, ये लॉर्ड कर्जन का कथन था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधियां प्रदान करना प्रारंभ हुआ? तो यह प्रारंभ हुआ था लॉर्ड लिटन के काल में, ठीक है, लॉर्ड लिटन के काल में। लॉर्ड लिटन के काल में ही आपको याद होगा vernacular press act, press act आता है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट ये कब आता है? अठारह सौ अठहत्तर में आता है, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिकतर नरमपंथी नेता थे ग्रामीण क्षेत्रों से, शहरी क्षेत्रों से, दोनों से, पंजाब से। तो आपको ध्यान रखना है कि जो अधिकतर नरमपंथी नेता थे वो शहरी क्षेत्रों से थे और पढ़े लिखे लोग थे, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन उपग्रंथी नहीं था? तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें गोपाल कृष्ण गोखले जो है ये आपके उग्रपंथी नहीं थे, जबकि बाल गंगाधर तिलक और मदन लाल और उधम सिंह ये तीनों आपके उपग्रंथी थे, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो गोपाल कृष्ण गोखले हैं उदारवादी हैं, ठीक है, उदारवादी हैं। नेक्स्ट है कि भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की? तो जो भारत सेवक समाज है इसकी स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले ने। और कब की? 1905 ईस्वी में और पूना में। कहाँ पर? पूना में, महाराष्ट्र पूना में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रजनी पाम दत्त ने कहा वे साम्राज्य से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थे, यानी करते थे, और उन्होंने किस राजनीतिक गठबंधन के बारे में यह कहा है?
तो आपको याद रखना यह बोला है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में बोला गया है रजनी पामदत्त के बारे में कि वह साम्राज्यवाद से लड़ते भी थे और सहयोग भी करते थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गर्मपंथियों के प्रभावाधीन आया तो कब आ गया? तो 1906 के बाद आ गया था, ठीक है, 1906 के बाद। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल गंगाधर तिलक लोकमान्य तिलक के नाम से जाने जाने लगे। तो आपको याद रखना है कि सरकार सरकार ने उन्हें रैंड मर्डर केस में अभियुक्त बनाया। उसके बाद उन्होंने शिवाजी और गणपति महोत्सव शुरू किया। इन्हीं सब कारणों के कारण जो है उन्हें बाल गंगाधर तिलक को जो है लोकमान्य तिलक बोला जाने लगा। तो एक से अधिक आंसर आपके सही हो जाएगा, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा नेता कांग्रेस के गरम दल से संबंधित था? तो कांग्रेस के गरम दल से संबंधित हैं अरविंद घोष, जबकि नरम दल से संबंधित हैं दादा भाई नौरोजी, जी के गोखले और एस एन बनर्जी, ठीक है, ये नरम दल से संबंधित हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नेशनल काउंसिल एजुकेशन की स्थापना कब हुई? तो नेशनल काउंसिल एजुकेशन की स्थापना 15 अगस्त 1906 को की गई, 15 अगस्त 1906 को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांग्रेस के नरम दल के नेताओं की आंदोलन की पद्धति थी, जो कांग्रेस के नरम दल के नेता थे उनके आंदोलन की पद्धति क्या थी? तो उनकी पद्धति थी राज वामवद आंदोलन। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मतलब सरकार के साथ ये सरकार के साथ मिल के काम भी करते थे और सरकार के कुछ मुद्दे पर विरोध भी करते थे, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि शेर ए पंजाब के नाम से इनमें से कौन मशहूर है? तो शेर ए पंजाब के नाम से मशहूर है लाला लाजपत राय, ठीक है, लाला लाजपत राय। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभिनव भारत से कौन संबंधित है? तो अभिनव भारत से संबंधित हैं बी डी सावरकर, ठीक है, बी डी सावरकर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो अभिनव भारत है इसकी स्थापना कब की गई थी? 1904 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। और कहाँ पर की गई थी इसकी स्थापना? तो नासिक में इसकी स्थापना की गई थी बी डी सावरकर के द्वारा। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया? तो मुजफ्फरपुर में जो है किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया गया था 1908 ईस्वी में, 1908 ईस्वी में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसके द्वारा प्रयास किया गया था? खुदीराम बोस और प्रफुल्ला चाकी के द्वारा। खुदीराम बोस और प्रफुल्ला चाकी के द्वारा। जो खुदीराम बोस है उन्हें फांसी दे दिया गया था, जबकि जो प्रफुल्ला चाकी थे इन्होंने खुद अंग्रेजों से बचने के लिए अपने आप को गोली मार लिया था। नेक्स्ट है कि क्रांतिकारी गतिविधियों के साथ कौन सी पत्रिका जुड़ी हुई नहीं थी? तो देख लीजिए, संध्या जुड़ी हुई है, युगांतर भी जुड़ा हुआ है, गदर भी जुड़ा हुआ है, जबकि यंग इंडिया महात्मा गांधी का है, ये आपके क्रांतिकारी गतिविधियों से नहीं जुड़ा हुआ है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से राष्ट्रवादी समाचार पत्रों द हिंदू, द हिंदू, केसरी, बंगाली, हिंदुस्तानी, सुधारक के संपादकों के नाम सही संयोजन ज्ञात कीजिए। तो जो द हिंदू है इसके संपादक कौन थे? तो जो इसके संपादक हैं जी सुब्रमण्यम है, ठीक है, जी सुब्रमण्यम है, ये भी है, इसमें भी है। उसके बाद है बंगाली, नहीं केसरी है उसके बाद, तो केसरी के कौन है? बाल गंगाधर तिलक, तो बाल गंगाधर तिलक दोनों में है। उसके बाद आपका है बंगाली, इसके हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और गंगा प्रसाद वर्मा जो आपके हैं हिंदुस्तानी के हैं, और सुधारक के गोपाल कृष्ण गोखले, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे पाकर रहूँगा, किसने कहा? वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखिएगा, लिखा नहीं, किसने कहा? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे पाकर रहूँगा, किसने कहा? तो बाल गंगाधर तिलक ने बोला, बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूँगा, किसने कहा? तो बाल गंगाधर तिलक, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर क्या बोला गया था? स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे पाकर रहूँगा, ठीक है, पाकर रहूँगा एक जगह लिखा गया है, एक जगह लिखा गया है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूँगा, तो सिंपल सी बात है, उसी बात को अलग अलग टाइप से बोला गया, ठीक है, तो इसके भी राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इससे हमेशा क्वेश्चन पूछा जा रहा है, 2020 में भी पूछा गया था, तो हो सकता है 2021 में भी पूछे, ठीक है, तो इसे आप लोग देख लीजिएगा बढ़िया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैडम कामा ने भारत के तिरंगी स्वतंत्रता ध्वज को कहाँ फहराया था? तो जर्मनी के स्टुटगार्ट में फहराया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब फहराया था? 1907 ईस्वी में, ठीक है, 1907 ईस्वी में, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मैडम कामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज फहराया था, तो कहाँ पर फहराया था? स्टुअर्ट घाट में फहराया था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो लंदन में जो इंडिया हाउस है उसके संस्थापक थे श्यामजी कृष्ण वर्मा, श्यामजी कृष्ण वर्मा इसके संस्थापक थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1905 ईस्वी में, ठीक है, 1905 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी।
नेक्स्ट है कि बंगभंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? तो बंगभंग के बाद जो है स्वदेशी आंदोलन शुरू हो गया था, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्वदेशी आंदोलन कब शुरू हुआ था? 7 अगस्त 1905 ईस्वी को, ठीक है, 7 अगस्त 1905 ईस्वी को शुरू हुआ था। नेक्स्ट है कि लॉर्ड कर्जन द्वारा 1905 में किया गया बंगाल विभाजन किस वर्ष रद्द हुआ? लॉर्ड कर्जन जो है 1905 में बंगाल का विभाजन कर देता है और बंगाल विभाजन को रद्द कब कर दिया जाता है? तो 1911 में, ठीक है, 1911 में दिल्ली दरबार में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कांग्रेस ने स्वराज प्रस्ताव वर्ष 1905 में पारित किया। प्रस्ताव का उद्देश्य क्या था? तो इस प्रस्ताव का उद्देश्य था स्वशासन सुनिश्चित करना, ठीक है, स्वशासन सुनिश्चित करना। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बीसवीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया शुरू हुई। कांग्रेस आंदोलन की रणनीतियों पर, तो सही बात है। कांग्रेस आंदोलन के उद्देश्यों पर, ये भी सही है। कांग्रेस आंदोलन में लोगों की भागीदारी पर, ये भी सही है, ठीक है। शहर वाले बोलते थे कि गांव वाले से गांव वाले कुछ नहीं कर पाएंगे, जबकि जबकि जो आपके जो गर्म दर के लोग थे कहते थे नहीं, गांव वाले को भी आप जो होता है हमारे सम्मेलन उसमें शामिल किया जाए। तो सही तीनों ऑप्शन आपके सही हो जाएगा, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुसलमान अधिक खुश और संतुष्ट हैं, तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का महत्व बचाव होगा, यह किसने लिखा है? मुसलमान अधिक खुश हैं और संतुष्ट हैं, तो भारत में जो है ब्रिटिश शक्ति का महत्तम बचाव होगा, यह किसका कथन है? यह कथन किसका है? तो आपको ध्यान रखना, यह कथन है डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर का, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर का ये कथन है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनके द्वारा जो एक पुस्तक लिखी गई थी द इंडियन मुसलमान में इस बात को लिखा गया था, ठीक है, इंडियन मुसलमान एक बुक है उसमें द इंडियन मुसलमान। नेक्स्ट है कि किस वर्ष हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना हुई? तो जो हिंदुस्तान रिपब हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना जो है 1924 में की जाती है, ठीक है, 1924 में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके संस्थापक कौन कौन होते हैं? सचिंद्र सान्याल, राम प्रसाद बिस्मिल, योगेश चंद्र चटर्जी तथा चंद्रशेखर आज़ाद जो हैं हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक होते हैं, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बंगाल विभाजन की घोषणा की गई, बंगाल विभाजन की जो है घोषणा कब की गई? तो 19 जुलाई 1905 को इसकी घोषणा की गई। और लागू कब होता है? यह लागू कब हो जाता है? तो आपको याद रखना है 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है, 16 अक्टूबर 1905 को जो है बंगाल विभाजन लागू हो जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देखिए लिखा भी गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में किसे मृत्युदंड दिया गया? तो जो कर्जन वाइली हैं उनकी हत्या के आरोप में जो है मदन लाल ढींगरा को जो है मृत्युदंड दिया गया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1909 में जो है लंदन में मदन लाल ढींगरा जो है कर्जन वाइली को गोली मारकर इसकी हत्या कर दिए थे, ठीक है। जो मदन लाल ढींगरा थे कर्जन वाइली के सुरक्षा में लगे हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट जो है भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनती है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड लेख श्रृंखला में सर्वहारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कांग्रेस की आलोचना की गई थी। इन लेखों का लेखक कौन था? तो इन लेखों का लेखक था अरविंद घोष। अरविंद घोष जो है कांग्रेस की साम्राज्यवादी शक्तियों के समक्ष जो है ढुलमुल रवैये के कारण अरविंद घोष जो है कांग्रेस का विरोध करते हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि काकोरी ट्रेन डकैती कांड में किन क्रांतिकारियों को फांसी की सज़ा दी गई थी? तो राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला, रोशन लाल और राजेंद्र लहरी, ठीक है, चार व्यक्ति का नाम याद रखिएगा। चारों को फांसी दी गई थी, लेकिन ऑप्शन में यहाँ पर दो का है, दो लोगों का नाम है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि Hindustan Socialist Republic Army, very important है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट बोल रहा, ठीक है, सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी के संस्थापक नेताओं में एक थे, तो कौन थे? भगत सिंह, ठीक है, भगत सिंह। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक आर्मी की स्थापना कब की गई थी? तो 1928 ईस्वी में, ठीक है, 1928 ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी। और कहाँ पर की गई थी? दिल्ली में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पंक्तियों को किसने लिखा? सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू ए कातिल में है। तो ये जो कथन है किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये कथन लिखा गया है शायर बिस्मिल अजीमाबादी के द्वारा, ठीक है, शायर बिस्मिल अजीमाबादी के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध गीत सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है के रचयिता कौन है? ये 2020 में भी क्वेश्चन पूछा गया था, इस पर खूब विवाद चला था। तो इसके रचयिता कौन है? शायर बिस्मिल अजीमाबादी। तो इसमें से ऑप्शन कोई भी नहीं है, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा है भगत सिंह के द्वारा दिया गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर पूछा जाएगा कि जो इनकलाब जिंदाबाद नारा है किसके द्वारा लिखा गया, वेरी इंपॉर्टेंट है, तो मोहम्मद इकबाल के द्वारा लिखा गया है, मोहम्मद इकबाल के द्वारा है। इसे आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा और मोहम्मद इकबाल नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट है कि भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को कब फांसी दी गई? तो 23 मार्च 1931 को, ठीक है, 23 मार्च 1931 को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने, फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? जब असेंबली में बम फेंका गया था उस समय भगत सिंह की उम्र कितनी थी? तो उस समय जो भगत सिंह की उम्र थी 21 साल से थोड़ा ज़्यादा था। जो भगत सिंह हैं इनका जन्म कब होता है? तो भगत सिंह का जन्म जो है सितंबर 1907 में होता है, ठीक है, सितंबर 1907 में होता है। और ये बम कब फेंकते हैं? तो 8 अप्रैल, ठीक है, 8 अप्रैल 1929 को, ठीक है, 8 अप्रैल 1929 को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अनुशीलन समिति थी, अनुशीलन समिति क्या थी? तो आपको ध्यान रखना है एक क्रांतिकारी संगठन थी, एक क्रांतिकारी संगठन थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना बनाई गई थी, तो किसके द्वारा बनाई गई थी चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना? ये बनाई गई थी सूर्य सेन के द्वारा, ठीक है, सूर्य सेन के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन में बहुत पूछता है एग्जाम में ये क्वेश्चन, ठीक है, तो आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट है कि निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन जो है अरविंद घोष के द्वारा किया गया था, ठीक है, अरविंद घोष के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गदर पार्टी, गदर पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई? तो जो गदर पार्टी है इसकी स्थापना 1913 में होती है। और किसके द्वारा इसकी स्थापना की जाती है?
सोहन सिंह भाकना के द्वारा, ठीक है, सोहन सिंह भाकना के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि गदर क्रांति छिड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो गदर क्रांति छिड़ने का जो सबसे महत्वपूर्ण कारण था प्रथम महायुद्ध का शुरू होना। ये कब शुरू होता है? तो 1914 ईस्वी में, ठीक है, 1914 ईस्वी में शुरू होता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसके द्वारा बोला गया था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा बोला गया था, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, स्वराज जो है आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा किसके द्वारा की गई है? तो वह की गई है सी राजगोपालाचारी के द्वारा, ठीक है, सी राजगोपालाचारी के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखा? तो इंडिया फॉर इंडियंस जो बुक है ये लिखा गया है सी आर दास के द्वारा, ठीक है, सी आर दास के द्वारा, चितरंजन दास के द्वारा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस नेता ने 1906 में कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की? तो दादा भाई नौरोजी ने, ठीक है, कलकत्ता कांग्रेस की अध्यक्षता 1906 में दादा भाई नौरोजी ने की थी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसने जो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की थी? तो आगा खां और नवाब सलीमुल्लाह खान दोनों के द्वारा किया गया था। लेकिन इस बात को ध्यान रखना है कि जो सबसे जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें सही है नवाब सलीमुल्लाह खान का ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रोल था, तो इसीलिए जो सबसे ज़्यादा सही है इसका आंसर हो जाएगा डी, यहाँ पर सबसे अधिक सही हो जाएगा। लेकिन अब तो आता है ई भी ऑप्शन आता है, ठीक है, अगर अब ई क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो जाएगा तो आपको ई ऑप्शन लगाना है, ठीक है, ई ऑप्शन लगाइएगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है कि 1906 में मिंटो से शिमला में मिले मुसलमानों के शिष्टमंडल ने प्रार्थना की, तो क्या प्रार्थना की थी? तो प्रार्थना की गई थी कि मुसलमानों के लिए जो है पृथक निर्वाचन वर्ग की व्यवस्था की जाए, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का आरंभ किया? तो आपका आरंभ किया भारत परिषद अधिनियम 1909, ठीक है, भारत परिषद अधिनियम 1909। एक तरीके से जो है भारत परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा ही जो है पाकिस्तान की नींव रखा जाती है, ठीक है, पाकिस्तान की नींव रखा जाती है कि भारत आगे चल के टूटेगा ही टूटेगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किसका योगदान होम रूल लीग के स्थापना में नहीं था? तो चार ऑप्शन दिया गया है, बाल गंगाधर तिलक का था, एनी बेसेंट का भी है और एम सुब्रमण्यम एम सुब्रमण्यम अय्यर का भी है, जबकि टी एस अल्काट इनका योगदान नहीं है। जो टी एस अल्काट हैं ये थियोसोफिकल सोसाइटी, थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित है, ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अधिवेशन में होम रूल समर्थक अपनी राजनीतिक शक्ति का सफलतापूर्वक प्रदर्शन कर सके? तो आपको ध्यान रखना है कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन में, ठीक है, कांग्रेस का 1916 का लखनऊ अधिवेशन में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग का आयोग कब नियुक्त किया? तो शिक्षा में सुधार हेतु जो है ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग जो है इसकी नियुक्ति 1917 में की जाती है, ठीक है, 1917 में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि होम रूल आंदोलन भारत के स्वतंत्रता संग्राम के एक नए चरण के आरंभ का द्योतक था, क्योंकि क्योंकि इसने देश के सामने जो है स्वशासन सेल्फ गवर्नमेंट की एक ठोस योजना रखी थी, इसीलिए, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल विभाजन के प्रत्याघात के रूप में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? मतलब बंगाल विभाजन के विरोध में जो है कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन हुआ था। और उसमें भारत के वायसराय कौन थे? तो भारत के जो वायसराय थे लॉर्ड कर्जन थे। स्वदेशी आंदोलन कब शुरू होता है? तो स्वदेशी आंदोलन जो है 7 अगस्त 1905 को शुरू होता है, 7 अगस्त 1905 को। जो बंगाल विभाजन है वो लागू कब होता है? तो बंगाल विभाजन जो है लागू होता है 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है, 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1905 को, 16 अक्टूबर 1905 को जो है बंगाल विभाजन लागू होता है, इसे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि नोआखली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? तो नोआखली काल में जो है महात्मा गांधी के सचिव थे प्यारेलाल, प्यारेलाल। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और साथ में आपको याद रखना है कि महात्मा गांधी के जो है पर्सनल डॉक्टर कौन थे? तो डॉक्टर सुशीला नैयर, डॉक्टर सुशीला नैयर जो है प्यारेलाल की सिस्टर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? तो चंपारण सत्याग्रह था। ये होता कब है? 1917 में, 1917 में, और ये बिहार में स्थित है चंपारण, ठीक है, 1917 में, और चंपारण बिहार में स्थित है। आपको इस बात को भी जानकारी हम दे दें कि जो चंपारण से संबंधित एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, तो आप लोग को चंपारण वाला भी ध्यान से समझना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? तो जो गांधी जी ने पढ़ाई की थी सामल दास कॉलेज भावनगर में, ठीक है, सामल दास कॉलेज भावनगर में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा भारत में गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सबने अवज्ञा का प्रयोग किया? तो चंपारण आंदोलन था, ठीक है, चंपारण आंदोलन कब होता है? 1917 में, चंपारण बिहार में स्थित है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी ए बी बोल रहे हैं यहाँ पर ए होगा, ठीक है, गलती से लिख दिया यहाँ पर बी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसने जो है यूरोपियन नील बागान मालिकों द्वारा किसानों के शोषण की तरफ गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था? तो राजकुमार शुक्ल ने, ठीक है, राजकुमार शुक्ल ने, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको यह ध्यान रखना है कि जो राजकुमार शुक्ल है, जो गांधी जी को चंपारण में जो शोषण हो रहा था किसानों के, उसका ध्यान कहाँ पर दिलाए थे? तो लखनऊ में जाके, लखनऊ में, ठीक है, 1916 में गांधी जी से मिले थे और गांधी जी को जो है गांधी जी से आग्रह किए थे राजकुमार शुक्ल कि आप एक बार चंपारण आइए, ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि गांधी जी द्वारा भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ पर प्रारंभ किया गया? तो चंपारण में, ठीक है, चंपारण में, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो की खेती मतलब नील की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया, की रचना किसने की? तो इसकी रचना जो है दीनबंधु मित्र ने की, ठीक है, दीनबंधु मित्र ने की, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया? तो चारों ऑप्शन को आप एक बार देख लीजिए किसमें भाग नहीं लेते हैं। जो राजकोट, राजकोट सत्याग्रह होता है इसमें भाग लेते हैं, और खेड़ा सत्याग्रह इसमें भी भाग लेते हैं, असहयोग आंदोलन इसमें भी भाग लेते हैं, जबकि बाइकोम सत्याग्रह में जो है गांधी जी प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर उपस्थित नहीं होते हैं, ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वाधीनता आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के करीबी अंग्रेज मित्र थे, तो कौन थे? रेवंड चार्ली एंड्रूज थे, ठीक है, रेवंड चार्ली एंड्रूज थे, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य है, जो अंत्योदय कार्यक्रम है उसका उद्देश्य है गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना, गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो किसने हिस्सा लिया था?
कृषक वर्ग नहीं, जनता नहीं, मजदूर नहीं, औद्योगिक कर्मी ने भाग लिया था, ठीक है। औद्योगिक कर्मी ने अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में भाग लिया था, ठीक है। औद्योगिक कर्मी जो फैक्ट्री में काम करते थे वो लोग, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक, लंबे समय तक एल आई सी सी के खजांची रहे तथा सन 1930 में जो है जेल भी गए? तो किनके बारे में बोला जा रहा है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो कोषा अध्यक्ष रहते हैं और जेल भी जाते हैं, तो उनका नाम है जमुना लाल बजाज, ठीक है, जमुना लाल बजाज, जमुना लाल बजाज, ठीक है। और जेल कब जाते हैं? जेल 1930 ईस्वी में ये जाते हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया? वेरी इंपॉर्टेंट है, तो चंपारण में, ठीक है, चंपारण में कब लेते हैं? 1917 में। गांधी जी जो है दक्षिण अफ्रीका से भारत आते कब है? 1915 में, ठीक है, 1915 में आते हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किससे जुड़ा था? तो तीन कठिया प्रथा से जुड़ा था, ठीक है, तीन कठिया प्रथा से, तीन बाई बीस, ठीक है, बीस कट्ठा में जो है तीन कट्ठा नील की खेती करना अनिवार्य था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो आपके जो घटना चक्र होता है, मतलब कि सिंपल सी बात है, जो BPSC के प्रीवियस क्वेश्चन होते हैं बहुत ज़्यादा रिपीटेशन होते हैं, तो आपको जो घटना चक्र का ये क्वेश्चन दिया जा रहा है आपको, उसको सारे क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना है। हम कितने क्वेश्चन को तो छाड़ देते हैं, जो बहुत ज़्यादा रिपीट होता है उसे हम हटा देते हैं, ठीक है, क्योंकि बार बार एक ही चीज़ को पढ़ाना अच्छा नहीं लगता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में तीन कठिया पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा जाता था? तो तीन बाई बीस मतलब कि बीस कट्ठा में तीन कट्ठा, ठीक है, जो भी बताएं हम, ये कब पूछा है? 2020 में पूछा गया है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? तो चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, जे बी कृपलानी, जयप्रकाश नारायण। तो आपको ध्यान रखना है जयप्रकाश जो नारायण है वो चंपारण आंदोलन से संबंधित नहीं है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जबकि राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी आपके संबंधित हैं। नेक्स्ट है कि अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? तो अखिल भारतीय जो किसान सभा है इसके प्रथम सत्र की अध्यक्षता जो है स्वामी सहजानंद के द्वारा किया जाता है, ठीक है, स्वामी सहजानंद के द्वारा। आपको याद रखना है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है कब की जाती है? तो 1936 में, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, कि इसकी स्थापना कब की जाती है, तो 1936 में की जाती है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो सन 1920 में होती है, ठीक है, सन 1920 में होती है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे, तो कौन थे? लाला लाजपत राय। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस, इसकी स्थापना 1920 में होता है और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन होते हैं? लाला लाजपत राय, ठीक है। यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला जो है पहला भारतीय कौन था? तो पहला भारतीय थे M N Rai, M N Rai, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन किस अधिनियम से हुआ? तो भारतीय उच्चायुक्त के पद का जो सृजन है भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा होता है, ठीक है। भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जलियांवाला बाग नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? जलियांवाला बाग जो है नरसंहार किस गांधीवादी सत्याग्रह के संबंध में हुआ? तो रौलेट रौलेट सत्याग्रह के संबंध में, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है होता कब है? 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को होता है। रौलेट एक्ट क्या होता है? रौलेट एक्ट क्या होता है? इसमें क्या होता है कि बिना केस के ही शक के आधार पर किसी के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता था रौलेट एक्ट के माध्यम से। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रौलेट एक्ट भारत में लागू किया गया था, तो कब लागू किया गया था? तो सन 1919 में, ठीक है, सन 1919 में इसके माध्यम से बिना केस के माध्यम से बिना केस पर हुए या शक के आधार पर ही व्यक्ति को गिरफ्तार करके जेल में रखा जाता था और उसकी सुनवाई कोर्ट भी नहीं कर सकता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? क्या रीजन था कि जलियांवाला बाग में जो है प्रदर्शन के लिए लोग जमा हो गए थे? तो किचलू तथा सतपाल के बंदी बनाए जाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए, ठीक है, किचलू सतपाल के बंदी बनाने बनाने के विरोध में प्रदर्शन करने के लिए जमा लोग हुए थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड उपाधि किस कारण त्याग दी? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। जलियांवाला बाग हत्याकांड किसके द्वारा करवाया गया था? तो जनरल डायर के द्वारा, जनरल डायर के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को गोली से मारा गया, किसके द्वारा मारा गया? लंदन में जो है तेरह मार्च 1940 को सर माइकल ओ डायर को जो है गोली से मारा गया लंदन में। किसके द्वारा मारा गया? तो उधम सिंह के द्वारा मारा गया, ठीक है, उधम सिंह के द्वारा मारा गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वर्ष 1919 भारतीय इतिहास से संबंधित है, तो जलियांवाला बाग त्रासदी से संबंधित है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कलकत्ता से दिल्ली में राजधानी के बदले जाने की फैसला कब की गई थी? तो 1911 में फैसला की गई थी। बंगाल का विभाजन 1905 में होता है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमृतसर के जलियांवाला बाग में भीड़ का दमन हुआ, तो कब हुआ था? तो 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल डायर को निम्न में से किसने मार डाला? तो उधम सिंह ने मार डाला, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, और लंदन में गोली मारे थे। नेक्स्ट है कि किसने खिलाफत आंदोलन को जो है हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो 100 वर्ष में भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? तो महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने यह अवसर देखा था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1920 की खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया था, वह किस शहर में हुआ था? तो इलाहाबाद शहर में हुआ था, इलाहाबाद शहर में हुआ था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गांधी के असहयोग आंदोलन में लोगों को शराब से परहेज करने का आग्रह किया गया, फलस्वरूप सरकार के राजस्व में भारी कमी आई और एक प्रदेश की सरकार ने लोगों को फिर से शराब पीने को प्रेरित करने के लिए प्रमुख व्यक्तियों की एक सूची प्रसारित की जो शराब पीते थे। उस प्रदेश का नाम बताइए। देखिए ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो उस प्रदेश का नाम है अपना बिहार, ठीक है, बिहार है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया, क्यों किया था? तो गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन में जो है भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहते थे, इसीलिए, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ किया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो है असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में प्रारंभ किया था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया? तो 1920 में। कब किया? 1920 में, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेम क्वेश्चन है, ठीक है, सेम क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि इसे बड़ा कर लेते हैं एक बार। किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? तो ये छपरा में सक्रिय थे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, छपरा में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। छपरा आपके बिहार में एक डिस्ट्रिक्ट है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस घटना के बाद जो है महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को जो है अपनी हिमालय जैसी भूल बताई? तो चौरी चौरी चौ, चौरी चौरा घटना को, ठीक है, चौरी चौरा घटना को गोरखपुर में स्थित है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौरी चौरा जो घटना है ये कब हुआ था? तो 4 फरवरी 1922 को, ठीक है, फिर से लिख देते हैं, 4 फरवरी 1922 को, 4 फरवरी 1922 को जो है चौरी चौरा घटना होता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसके परीक्षा के केवल 20 दिन बचे थे? तो जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये 2016 में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि 1921 के मोपला आंदोलन की जो शाखा थी, खिलाफत आंदोलन की शाखा थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1920 और 22 के असहयोग 1920 से 22 के बीच में चला के असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में प्रचलित मान्यताओं में से एक यह थी कि उनकी जीत होगी क्योंकि गांधी क्या हैं, गांधी को अंग्रेज़ों को हराने का तरीका पता था, इसीलिए बिहार में एक कहावत एक तरीके से प्रचलित हो गया था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये 2015 में पूछा गया था। नेक्स्ट है कि साराबंदी आंदोलन, ये 1922 लिखा गया है, उसे कर लीजिएगा 1928, ठीक है, गलती से bpsc से लिख दिया था। साराबंदी आंदोलन, साराबंदी आंदोलन किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ? जो साराबंदी आंदोलन मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि कर ना अदायगी, मतलब कर नहीं देंगे। तो साराबंदी आंदोलन जो है किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साराबंदी आंदोलन जो है गुजरात से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट है कि 1921 का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? तो कहाँ पर हुआ था? केरल में हुआ था, ठीक है, केरल में हुआ था, मालाबार एरिया के आसपास। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोपला विद्रोह में क्या था कि जो वहाँ पर किसान थे, किसान मुस्लिम थे, किसान मुस्लिम थे और जो ज़मींदार था वो हिंदू थे, ज़मींदार हिंदू। तो जो किसानों का जो है शोषण किया जा रहा था ज़मींदारों के द्वारा, तो उसी के विरोध में जो है 1921 का मोपला विद्रोह होता है केरल में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि असहयोग आंदोलन के स्थगन संबंधी घटनाओं का सही क्रम इंगित करें। सही क्रम बताना है कि सबसे पहले कौन सी घटना घटती है। देख, सबसे पहले घटना घटती है चौरी चौरा में पुलिस गोली कांड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद उग्र भीड़ जो है पुलिस थाने को आग लगा देती है। सबसे पहले जब वहाँ पर आंदोलन निकला तो पुलिस जो है गोली चला देती है आम लोगों पर। उसके बाद जो है आम लोग जो है थाने में बंद पुलिस को जला देते हैं। उसके बाद गांधी जी द्वारा जो है असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया जाता है और उसके बाद गांधी जी को जो है जेल में डाल दिया जाता है। जब असहयोग आंदोलन वापस गांधी जी ले लेते हैं तो उनको जो है 10 मार्च 1922 को जो है जेल में डाल दिया जाता है गांधी जी को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका क्रम में आपको सजाना था कि सबसे पहले कौन सी घटना घटती है, उसके बाद कौन सी घटना घटती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? तो बिहार उड़ीसा के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लॉर्ड सिन्हा है इनका पूरा नाम क्या है? तो सत्येंद्र प्रसन्नो, सत्येंद्र प्रसन्नो इनका पूरा, सत्येंद्र प्रसन्नो सिन्हा इनका पूरा नाम था। साथ में आपको याद रखना है कि 1908 में जो है बंगाल के एडवोकेट जनरल नियुक्त किए गए थे, जो भारत के प्रथम थे। दूसरा पॉइंट याद रखना है कि वायसराय की काउंसिल में कानूनी सदस्य के रूप में शामिल होने वाले पहले भारतीय थे लॉर्ड सिन्हा। नेक्स्ट है कि 1923 और 28 के बीच के काल में जो है भारतीय राजनीति में क्रांतिकारी कार्यविधियों की पुनरावृत्ति का कारण क्या था? क्योंकि गांधी जी जो है असहयोग आंदोलन वापस ले लिए थे इसी कारण। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो हमारे क्रांतिकारी थे जिसमें आपके भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, बटुकेश्वर दत्त ये सब शामिल थे। नेक्स्ट है कि स्वराज दल की स्थापना, स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई। तो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद जो है स्वराज दल की स्थापना की जाती है। स्वराज दल की स्थापना कब की जाती है? तो 1923 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1923 में जो है स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? तो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। आपको याद रखना है कि स्वराज पार्टी के जो अध्यक्ष थे सी आर दास थे और मोतीलाल नेहरू जो है इसके महासचिव थे। दोनों लिख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है।
तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए पूछा गया है 2020 में, ठीक है, और ये पूछा गया था आपके 2016 में। कितना नज़दीक नज़दीक क्वेश्चन आपकी रिपीट होता है, तो आप सभी के लिए प्रीवियस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग सारे वीडियो को जरूर देखा कीजिएगा। नेक्स्ट है कि 1922 में जो है गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो चितरंजन दास थे। कौन थे? चितरंजन दास, ठीक है, चितरंजन दास। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अतः सदैव सहमति के साथ और अक्सर वाणिज्य मंडल के निर्देशों पर भारत सरकार चलती है और इसे वाइट मैंस बर्डन कहा जाता है। यह किसने कहा था? तो सच्चिदानंद सिन्हा ने कहा था, सच्चिदानंद सिन्हा ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि साइमन कमीशन पहली बार भारत आया। तो साइमन कमीशन पहली बार भारत 1928 में आता है। साइमन कमीशन की नियुक्ति कब की जाती है? तो 1927 में साइमन कमीशन की नियुक्ति की जाती है। जो साइमन कमीशन है इसमें कितने मेंबर थे? तो इसमें सात मेंबर थे। सातों मेंबर आपके अंग्रेज़ थे, सातों मेंबर अंग्रेज़ थे, जिसके कारण भारतीयों ने इसका विरोध किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नेहरू रिपोर्ट खाली स्थान की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया था और इसका विषय था। तो नेहरू रिपोर्ट जो है मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी द्वारा तैयार किया गया था और इसका विषय था भारत में संवैधानिक व्यवस्थाएं स्थापित करना, इसका विषय था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर कांग्रेस में पारित किया गया, तो किस वर्ष पारित किया गया? तो यह पारित किया गया है आपकी उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि जो लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था तो इसके अध्यक्ष कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा जो है किस दिन को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था? तो घोषित किया गया था आपके छब्बीस एक उन्नीस सौ तीस को, ठीक है, छब्बीस एक उन्नीस सौ तीस के। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आपके छियासठवां BPSC के द्वारा पूछा गया था, छियासठवां BPSC के द्वारा पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का पताका किसने उठाया? तो पंडित, पंडित ने बोलना है, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देसी राज्यों, जमींदार और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था? तो जवाहरलाल नेहरू जो हैं ब्रिटिश शासन, देसी राज्यों, जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहते थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसने 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया? तो किसके द्वारा उठाया गया था? मौलाना हसरत मोहानी के द्वारा, ठीक है, मौलाना हसरत मोहानी के द्वारा जो है उन्नीस सौ उनतीस में जो है पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को उठाया गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डांडी यात्रा की गई 1932 में, 1931 में, 1929 में, 1930 में। तो डांडी यात्रा कब की गई? तो डांडी यात्रा 1930 में की गई, ठीक है, 1930 में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि गांधी जी के द्वारा जो है डांडी यात्रा कब शुरू की गई थी? तो साबरमती से जो है 12 मार्च 1930, 12 मार्च 1930 से जो है 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930 तक, ठीक है, टोटल आपके 24 दिन जो है यात्रा चलता है, ठीक है। और डांडी में आपके गांधी जी जो हैं समुद्र से नमक बना के जो सबने अवज्ञा आंदोलन है उसका उल्लंघन करते हैं, जो नमक का कानून है उसका उल्लंघन करते हैं, नमक कानून तोड़ते हैं, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? पूछा जा रहा है कि 1930 में जो है महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? तो साबरमती से। कहाँ से? साबरमती से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और नेक्स्ट है कि नमक सत्याग्रह के दौरान बिहार में लोगों ने नमक बनाने के साथ साथ किस कर के विरोध के द्वारा सरकार का विरोध किया? तो चौकीदारी कर, ठीक है, चौकीदारी कर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डांडी यात्रा कितने दिन चली थी? तो जो डांडी यात्रा है ये 24 दिन चली थी। कितने दिन? 24 दिन। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? तो जो खुदाई खिदमतगार है इसे संगठित किया अब्दुल गफ्फार खान ने, ठीक है, अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है।
याद रखिएगा, इन्हें लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेगूसराय के चौकीदार के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था, तो किसका हिस्सा था? सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था, जो 1930 में शुरू हुआ था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया, किसे महत्व दिया? रचनात्मक कार्यक्रम को, हिंसा के सीमित उपयोग को, अंग्रेजों से समझौते पर, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको ध्यान रखना है रचनात्मक कार्यक्रम पर, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया? तो किसके द्वारा भाग लिया गया था? मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा, ठीक है। जो ऑप्शन दिया गया है उसके अनुसार मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा। इसे फिर से पढ़ लीजिए। निम्नलिखित में से जो है किस भारतीय नेता ने जो है लंदन में प्रथम गोलमेज कॉन्फ्रेंस में भाग लिया इन चारों में से? तो मौलाना मोहम्मद अली ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि गांधी इरविन समझौता हुआ था, तो कब हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता जो है 1931 में हुआ था, 5 मार्च 1931 को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 5 मार्च 1931 को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्न निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ? तो आपको याद रखना है कि 1930 में जो है पहला होता है, 1931 में दूसरा होता है और 1932 में तीसरा होता है, तो तीसरा हो जाएगा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया? तो पहला में भाग नहीं लिया था और तीसरा में, इसका मतलब जो है खाली दूसरा में कांग्रेस भाग लिया था। तो एक और तीन, तो उपरोक्त में से एक से अधिक सही है, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस प्रश्न पर जो है असफल रहा? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के आधार पर जो है असफल हो गया, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दलित नेता जो है भीमराव अंबेडकर ने दलितों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा मांग की, इसीलिए गांधी जी जो है उस मांग को अस्वीकार कर दिए और जो सम्मेलन था उससे वापस बाहर चले गए। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहाँ से भारत लौटे थे? तो लंदन से। कहाँ पर? लंदन से लौटे थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में शामिल हो गए। नेक्स्ट है कि गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में कि, किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? मतलब कि गांधी और इरविन समझौते करवाने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो तेज बहादुर सप्रू ने, ठीक है, तेज बहादुर सप्रू ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 5 मार्च 1931 को निम्न में से कौन समझौता हुआ? 5 मार्च 1931 को निम्न में से कौन सा समझौता हुआ? तो गांधी इरविन समझौता हुआ था, ठीक है, गांधी इरविन समझौता हुआ था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पांचाट के द्वारा पहली बार एक पृथक निर्वाचक समूह बनाया गया। तो अछूतों के लिए, ठीक है, अछूतों के लिए। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को दोबारा पढ़ लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है कि अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पांचाट के द्वारा पहली बार जो है एक पृथक निर्वाचक समूह बनाया गया था, तो अछूतों के लिए दिया गया था, ठीक है, अछूतों के लिए अलग से सीट दिया गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसके कारण गांधी जी जो है अनशन कर देते हैं। नेक्स्ट है कि सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट, सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई? तो सांप्रदायिक अवार्ड में जो है इकहत्तर सीटें दी गई थी, जबकि पूना पैक्ट में गांधी और जो अंबेडकर के बीच में हुआ उसमें एक सौ सैंतालीस सीटें दी गई है दलित वर्गों के लिए, ठीक है, दलितों के लिए। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि पूना समझौते का उद्देश्य था, जो पूना समझौते का क्या उद्देश्य था? तो दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना इसका उद्देश्य था, दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना इसका उद्देश्य था। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अपने किस कार्यकारिणी कमेटी में कांग्रेस ने भू स्वामित्व को समाप्त करने की नीति अपनाई? तो आपको याद रखना है कि कार्यकारिणी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस के द्वारा, कार्यकारिणी कमेटी उन्नीस सौ सैंतीस के द्वारा, ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अधिनियम के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई थी जिसमें सब ब्रेक थे किंतु इंजन ही नहीं था? तो ये बोला गया था भारत शासन अधिनियम 1935 को, ठीक है, भारत शासन अधिनियम 1935 को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंजन तो है ही नहीं है लेकिन ब्रेक बहुत ज़्यादा है, तो याद रखना है कि भारत शासन अधिनियम 1935 को बोला गया है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि फरवरी 1938 में बिहार की चुनी हुई सरकार ने किस कारणवश इस्तीफा दे दिया? तो राजनीतिक बंदियों को नहीं छोड़ा गया इसी कारण, ठीक है, राजनीतिक बंदियों को नहीं छोड़ा गया इसी कारण से, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है कि बिहार किसान सभा से कौन जुड़ा था? चार ऑप्शन दिया गया है, तो इसमें ध्यान रखना कि स्वामी सहजानंद भी, कार्यानंद शर्मा भी, राहुल संकृत्यायन भी और यदुनंदन शर्मा भी जुड़े हुए थे, सारे लोग जुड़े हुए थे। तो इसमें जो आंसर हो जाएगा एक से अधिक सही, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की जो है पहली बैठक कहाँ पर होती है? तो पटना में होती है, ठीक है, पटना में होती है। जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है इसकी स्थापना कब की जाती है? तो 1934 में, ठीक है, 1934 में इसकी स्थापना की जाती है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था, तो कब किया गया था? 1936 में। जो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस देख रहे हैं इसका नाम बाद में बदल के अखिल भारतीय किसान सभा कर दिया जाता है। और इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बनते हैं? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती, स्वामी सहजानंद सरस्वती बनते हैं, ठीक है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है कि 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? तो लखनऊ में हुआ था 1936 में, ठीक है, लखनऊ में हुआ था 1936 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वह कौन जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? तो देख चुके हैं हम लोग लखनऊ में, ठीक है, लखनऊ में। नेक्स्ट है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने भूमि और जलमार्ग के राष्ट्रीयकरण की मांग के साथ अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा का गठन किया गया। तो कब किया गया? उनकी मृत्यु से ठीक पहले किया गया था, इनकी मृत्यु से ठीक पहले, मतलब उन्नीस सौ उनचास में किया गया था, ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो लाला लाजपत राय थे, लाला लाजपत राय। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस इसकी स्थापना कब की गई थी? तो अक्टूबर 1920 में, अक्टूबर 1920 में की गई थी। और कहाँ पर की गई थी? तो बम्बई में की गई थी। इतना याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय था, तो आपको याद रखना है 1926 से उन्नीस सौ उनचालीस के बीच, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय था 1926 से उन्नीस सौ उनचालीस के बीच, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई तो किस वर्ष होती है? 1934 में होती है, ठीक है, 1934 में। सारे क्वेश्चन आपके बार बार सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं एग्जाम में। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई तो कब हुई? 1934 में होती है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जयप्रकाश नारायण इस पार्टी से जुड़े थे, तो जो जयप्रकाश नारायण थे किस पार्टी से जुड़े हुए थे? तो आपको याद रखना है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से, ठीक है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो कांग्रेस समाजवादी पार्टी है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है, इसकी स्थापना कब की जाती है? तो अक्टूबर 1934 में इसकी स्थापना की जाती है। इसकी स्थापना कहाँ पर की जाती है? तो इसकी स्थापना पटना में की जाती है। और इसके संस्थापक सदस्य लिख लीजिएगा, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसके संस्थापक सदस्य हैं पहला आचार्य नरेंद्र देव, पहला फिर से बोल देते हैं आचार्य नरेंद्र देव, और दूसरा है जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण याद रखिएगा, दोनों बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है कि बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे, तो जो बिहार सोशलिस्ट पार्टी है उसके संस्थापक थे जयप्रकाश नारायण, ठीक है, जयप्रकाश नारायण और आचार्य नरेंद्र देव, ठीक है, किसी में ऑप्शन नहीं है आचार्य नरेंद्र देव, खाली दिया गया है जयप्रकाश नारायण, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। लेकिन लिख लीजिएगा कि आचार्य नरेंद्र देव भी इसके संस्थापक हैं बिहार सोशलिस्ट पार्टी के। नेक्स्ट है कि जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो जयप्रकाश नारायण जो है लोकनायक के नाम से पहचाने जाते हैं, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जयप्रकाश दिवस मनाया गया, तो जयप्रकाश दिवस जो है कब मनाया गया? तो जो जयप्रकाश दिवस है अप्रैल 1946 में मनाया गया, ठीक है, अप्रैल 1946 में, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए, तो कौन निर्वाचित होते हैं? सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कांग्रेस के हरिपुरा, हरिपुरा आपके गुजरात में अधिवेशन 1938 में जो है सुभाष चंद्र बोस निर्विरोध जो होते हैं कांग्रेस के अध्यक्ष चुने जाते हैं। उसके बाद आपको याद रखना है कि सुभाष चंद्र बोस हैं जो उन्नीस सौ उनचालीस त्रिपुरी अधिवेशन में भी आपके कांग्रेस के अध्यक्ष बन जाते हैं, लेकिन सीतारमैया को हरा देते हैं, ठीक है। जब सीतारमैया हार जाते हैं तो गांधी जी बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाते हैं। उसके बाद जो सुभाष चंद्र बोस हैं इस्तीफा देते हैं कांग्रेस के अध्यक्ष पोस्ट से, ठीक है। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस जो है कांग्रेस के अध्यक्ष पोस्ट से इस्तीफा दे देते हैं, तो उसके बाद अध्यक्ष कौन बनता है? तो राजेंद्र प्रसाद जो है अध्यक्ष बनता है। जब सुभाष चंद्र बोस इस्तीफा दे देते हैं तो एग्जाम में पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था?
तो किया गया था 1935 का भारत शासन अधिनियम के तहत, ठीक है, 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना किसने की? तो जो इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना है यह की गई है लॉर्ड कर्जन के द्वारा, ठीक है, लॉर्ड कर्जन के द्वारा। और कब की गई है? तो 1901 में, 1901 में। और इसका उद्देश्य क्या था? तो देशीय नरेशों के राजकुमारों एवं सामंतों के पुत्रों को सैनिक शिक्षा का प्रबंधन करना था, ठीक है। फिर से बोल देते हैं, इसका उद्देश्य था देशीय नरेशों, जो देश, देशीय नरेशों, नरेशों जो राजा था अपना देश के अंदर, देशीय नरेशों के राजाओं एवं सामंतों के पुत्रों को सैनिक शिक्षा का प्रबंधन करना, मतलब सैनिक शिक्षा उन्हें देना उद्देश्य था इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स का। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 1927 के बटलर समिति का उद्देश्य था, तो इसका उद्देश्य था कि भारत सरकार तथा देशी राज्यों के मध्य संबंधों को सुधारना इसका उद्देश्य था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आईएएस का भी पूछा हुआ सवाल है, ये आईएएस का भी पूछा हुआ सवाल है। नेक्स्ट है कि all India state people's conference का गठन कब हुआ? तो all India state people's conference का जो गठन है ये होता है आपके 1927 में, 1927 में, ठीक है, 1927 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? तो द्वितीय विश्व युद्ध के समय जो है ब्रिटेन का प्रधानमंत्री विस्ट, विंस्टन चर्चिल था, विंस्टन चर्चिल था। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाउ और नेवर पंपलेट किसने लिखा है? तो नाउ और नेवर जो पंपलेट है लिखा गया है रहमत अली के द्वारा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है कि पाकिस्तान के अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो पाकिस्तान के जो है अलग राज्य आंदोलन का नेतृत्व जो है मोहम्मद अली जिन्ना ने किया। मतलब पाकिस्तान की अलग मांग का डिमांड जो है मोहम्मद अली जिन्ना ने सर्वप्रथम किया था। और कब किया था? 1940 के लाहौर अधिवेशन में, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की स्थापना की मांग करने वाला प्रस्ताव पारित किया गया, तो किस वर्ष पारित किया गया? तो 1940 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही कौन थे? तो व्यक्तिगत सत्याग्रह के जो है प्रथम सत्याग्रही थे विनोबा भावे, ठीक है, विनोबा भावे। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरे सत्याग्रही कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू, दूसरे सत्याग्रही कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन जो है कब शुरू हुआ था? तो 17 अक्टूबर 1940 को, 17 अक्टूबर 1940 को, ठीक है। ये दोनों याद रखिएगा तीनों पॉइंट, विनोबा भावे और जवाहरलाल नेहरू और 17 अक्टूबर 1940। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जो सर्वोदय शब्द है इसका सर्वप्रथम प्रयोग महात्मा गांधी ने किए थे, महात्मा गांधी ने, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी दृष्टि में जो है क्रिप्स प्रस्ताव एक टूटे हुए बैंक के नाम पर उत्तर दिनांकित चेक था? जो क्रिप्स प्रस्ताव है ये कब आता है? 1942 में। और post dated cheque upon a crashing bank, मतलब क्रिप्स जो प्रस्ताव है इसे जवाहरलाल नेहरू के द्वारा बोला गया कि एक ऐसा चेक है जिसका बैंक पहले ही नष्ट हो चुका है, ठीक है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया था तो किसके द्वारा किया गया था? आप लोग सोच के इसका उत्तर बताइए। भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किया गया था तो किसके द्वारा किया गया था? महात्मा गांधी के द्वारा नहीं किया गया था, तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन का जो प्रस्ताव कब पारित हुआ था? तो 8 अगस्त 1942 को, ठीक है। उसी रात को 12 बजे जो है, जो इम्पोर्टेंट हमारे नेता हैं महात्मा गांधी, मौलाना आज़ाद, इन सभी को गिरफ्तार कर लिया जाता है। उसके कारण क्या होता है कि जो भारत छोड़ो आंदोलन है नेतृत्व विहीन हो जाता है, मतलब नेतृत्व विहीन मतलब कि नेतृत्व करने वाला कोई नहीं होता है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? कब प्रारंभ हुआ? तो 9 अगस्त 1942 को, ठीक है। प्रस्ताव पारित हुआ था 8 अगस्त को और आंदोलन प्रारंभ हुआ 9 अगस्त 1942 को, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है कि करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से है? करो या मरो, इसका संबंध है भारत छोड़ो आंदोलन से, ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 1942 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 6 जुलाई 1942 को वर्धा में महात्मा गांधी ने कांग्रेस की कार्यकारी समिति में अपने भारत छोड़ो आंदोलन की चर्चा की, तब उस समिति के अध्यक्ष थे, तब उस समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। अच्छा क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन के समय जो है इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो विंस्टन चर्चिल थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित होने के बाद गांधी जी को कैद किया गया था, तो गांधी जी को कहाँ पर कैद करके रखा गया था? आगा खां पैलेस में। ठीक है, आगा खां पैलेस में रखा गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गांधी जी को यहाँ पर नज़रबंद करके रखा गया था। नेक्स्ट है कि भारत छोड़ो आंदोलन से उत्पन्न दंगे किस क्षेत्र में सबसे अधिक व्यापक रहे हैं? तो आपको याद रखना है जो सबसे अधिक व्यापक रहे हैं वो बिहार में रहता है और उसके बाद संयुक्त प्रांत जो आज उत्तर प्रदेश है, बंगाल और गुजरात में नहीं रहता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और चार, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके भेजा गया, तो कहाँ पर भेजा गया था? बांकीपुर जेल में, बांकीपुर जेल में। ठीक है, बांकीपुर कहाँ पर है? पटना में है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो आपके राजेंद्र प्रसाद हैं भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं, भारत के प्रथम राष्ट्रपति हैं। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि 9 अगस्त 1942 को जिन दो नेताओं को गिरफ्तार किया गया वे थे। 9 अगस्त 1942 को जिन दो नेताओं हजारीबाग को गिरफ्तार किया गया वे थे, वो कौन थे, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम है शिव कुमार और रामानंद। ठीक है, शिव कुमार और रामानंद। और उनको कहाँ से गिरफ्तार किया गया था? तो इनको हजारीबाग से गिरफ्तार किया गया था। इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, शिव कुमार और रामानंद, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी तथा उनके सहयोगियों की 1942 में हुई धरपकड़ से बिहार में बहुत दंगे हुए, इनमें रेल सेवा पूर्ण रूप से ठप हो गई। ध्यान रखना है, रेल सेवा जो है पूर्ण रूप से ठप हो गई। उसमें अधिकतम प्रभावित जिला कौन है? तो उसमें अधिकतम जो प्रभावित जिला था पटना था। कौन था? पटना। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जयप्रकाश नारायण को राष्ट्रीय स्तर के नेता की पहचान किस संदर्भ में मिली है? तो किस संदर्भ में मिलती है? भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में। ठीक है, भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कथन और कारण का क्वेश्चन है।
नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं जिनमें से एक कथन ए है और दूसरा कथन आर है। दोनों को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है तो पढ़ लीजिए। कथन ए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन से पृथक रहा, तो सही बात है, पृथक रहा, अलग रहा। इसका विचार था कि इस आंदोलन से भारत की स्वतंत्रता में देर होगी, ऐसा कुछ भी नहीं, ये गलत है। तो सिर्फ एक सही है दूसरा गलत है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय सेना की स्थापना किस वर्ष हुई? भारतीय राष्ट्रीय सेना आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किस वर्ष हुई? तो इसकी स्थापना 1942 में होती है, 1942 में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से 1945-46 में दिल्ली में हुए आईएनए के मुकदमे के पक्ष में पेश हुए वकील थे, तो कौन पेश हुए वकील थे? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भूला भाई देसाई। साथ में आपको याद रखना है कैलाश नाथ काटजू, तीसरा है सर तेज बहादुर सप्रू और चौथा है जवाहरलाल नेहरू। ये चारों आपको याद रखना है, फिर से बोल देते हैं। पहला है भूला भाई देसाई, दूसरा है कैलाश नाथ काटजू, तीसरा है सर तेज बहादुर सप्रू, चौथा है जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट है कि आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई, तो कब की गई? 21 अक्टूबर 1943 को, 21 अक्टूबर 1943 को। 7 जुलाई 1943 को जो है रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज की कमान किसे सौंपा? 7 जुलाई, ठीक है, 7 जुलाई 1943, 7 जुलाई 1943 को जो है रास बिहारी बोस ने आज़ाद हिंद फौज की कमान सुभाष चंद्र बोस को सौंपी। और 21 अक्टूबर 1943 को जो है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वतंत्र भारत के अस्थायी सरकार के गठन कर आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई। इसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कि 1943 में आज़ाद हिंद फौज अस्तित्व में आई तो कहाँ पर आती है? सिंगापुर में, ठीक है, सिंगापुर में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आईएनए किसके दिमाग की उपज थी और किसने इसकी स्थापना की? तो जो आईएनए आज़ाद हिंद फौज, ये किसके दिमाग की उपज थी और किसके, किसने इसकी स्थापना की? तो आपको याद रखना है डॉक्टर मोहन सिंह, ठीक है, डॉक्टर मोहन सिंह। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? तो जो फॉरवर्ड ब्लॉक है इसकी स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया है, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया है। और कब किया गया है? तो मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को, ठीक है, मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? सच्चिदानंद सिन्हा जो है किसके साथ जुड़े थे? तो इनमें से किसी के साथ जुड़े हुए नहीं थे। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सच्चिदानंद सिन्हा, जो सचि-, जो सच्चिदानंद सिन्हा है, इनके बारे में आपको याद रखना है कि संविधान सभा के जो है प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे। फिर से बोल देते हैं कि जो सच्चिदानंद सिन्हा है संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है, सच्चिदानंद सिन्हा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस से कौन जुड़े और आईएनए आंदोलन के साथ भी जुड़े रहे? तो शीलभद्र याजी, ठीक है, शीलभद्र याजी। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये 2016 में पूछा गया था, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमिलित करिए, बारदोली कहाँ स्थित है? गुजरात में, चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में, और यरवदा महाराष्ट्र में, नोआखली पश्चिम बंगाल में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो चार, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कैबिनेट मिशन भारत में आया, तो कैबिनेट मिशन जो है भारत में कब आता है? तो आपको याद रखना है 24 मार्च 1946 को आता है। 24 मार्च 1946 को जो है भारत में कैबिनेट मिशन आता है। तो 46 किसी में नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, तो ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता जो है सर पी लॉरेंस के द्वारा की गई, ठीक है, सर पी लॉरेंस के द्वारा की गई, लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस, ठीक है, लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस के द्वारा की गई। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कि इनमें से कौन जो है कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? तो जो बेवेल हैं कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे, जबकि पेंथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स सदस्य थे, ए बी अलेक्जेंडर सदस्य थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन, क्रिप्स मिशन एवं लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? तो कौन करता है? तो आपको याद रखना है अब्दुल कलाम आज़ाद करते हैं, ठीक है, अब्दुल कलाम आज़ाद करते हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो अब्दुल कलाम आज़ाद हैं 1940 से उन्नीस सौ छियालीस तक जो है कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हैं। नेक्स्ट है कि अंग्रेज़ों द्वारा भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरित किए जाने के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन था? तो उस समय जो कांग्रेस का अध्यक्ष था उन्नीस सौ सैंतालीस में जब सत्ता का ट्रांसफ़र हो रहा था भारत को, तो जे बी कृपलानी थी, जे बी कृपलानी। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन को रिपीट किया गया है, ये क्वेश्चन आपके दो हज़ार तीन चार का है और रिपीट हुआ है दो हज़ार सोलह में। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? तो जे बी कृपलानी, ठीक है, जे बी कृपलानी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो इसके अध्यक्षता जो है राजेंद्र प्रसाद ने की, राजेंद्र प्रसाद ने की। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि इलाहाबाद में संपन्न कांग्रेस कार्यकारिणी समिति की बैठक में निम्नलिखित सदस्यों में से एक सदस्य भारत के नाजीवाद, फांसीवाद, साम्राज्यवाद विरोधी निश्चित रुख के कारण जापान के विरुद्ध गुरिल्ला युद्ध की अपनी योजना के पक्ष में बहुमत जुटाने में सक्षम हुए हुए थे। उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू उनका नाम था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांत स्वीकार किया गया, तो कब स्वीकार किया गया? अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, अठारह सौ तिरपन में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल के फैसले को रद्द करने का अधिकार मिला था? तो सत्रह सौ छियासी के एक्ट के माध्यम से, ठीक है, सत्रह सौ छियासी के एक्ट के माध्यम से। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं इनके बारे में याद रखिएगा, अस्थाई बंदोबस्त, अस्थाई बंदोबस्त के जनक कहलाते हैं। साथ में पुलिस और सिविल सेवा के जनक भी लॉर्ड कॉर्नवालिस को बोला जाता है, ठीक है। अस्थाई बंदोबस्त क्या था? इसमें था कि अंग्रेज और जमींदारों के बीच समझौता हुआ था, अंग्रेज और जमींदारों के बीच में समझौता हुआ था। जबकि जो रैयतवाड़ी था उसमें क्या था? उसमें अंग्रेज और किसानों के बीच में समझौता हुआ था। महालवाड़ी क्या था? महाल के साथ में अंग्रेजों का समझौता हुआ था। जो अस्थाई बंदोबस्त है पूरे भूमि के उन्नीस परसेंट पर थी, जबकि जो रैयतबाड़ी है इक्यावन परसेंट पर, ठीक है, इक्यावन परसेंट पर, और उसके बाद महालबाड़ी इकतीस परसेंट पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमेरिका में फ्री हिंदुस्तान अखबार किसने शुरू किया था? तो अमेरिका में जो है फ्री हिंदुस्तान अखबार की शुरुआत तारकनाथ दास ने किया था, तारकनाथ दास ने किया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और कब किया था? 1910 में, 1910 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंडियन अनरेस्ट का लेखक कौन था? इंडियन अनरेस्ट का लेखक कौन था? तो बेलेंटाइन सिरोल, बेलेंटाइन सिरोल। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बेलेंटाइन सिरोल है इन्हीं के द्वारा बाल गंगाधर तिलक को जो है अशांति का जन्मदाता बोला था। बेलेंटाइन सिरोल ने ही जो है बाल गंगाधर तिलक को भारत में अशांति का जन्मदाता बोला था। बाद में जो तिलक हैं बेलेंटाइन सिरोल पर मानहानि का मुकदमा कर देते हैं। नेक्स्ट है कि उपन्यास दुर्गेश नंदिनी के लेखक हैं। जो दुर्गेश नंदिनी है उसके लेखक कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में जो है दुर्गेश नंदिनी बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित पहली उपन्यास थी। कब लिखी गई थी? अठारह सौ पैंसठ में पहली उपन्यास थी, ठीक है। उसके बाद आनंद मठ, राजसिंह जैसे उपन्यास लिखा गया बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस अखबार का प्रकाशन पटना से होता था? तो इंडियन नेशन, इंडियन नेशन अखबार का प्रकाशन जो है पटना से होता था। 1931 में जो है दरभंगा के महाराज कामेश्वर सिंह ने दी इंडियन नेशन का प्रकाशन शुरू किया था। 1931 में दरभंगा के महाराज, उनका नाम है कामेश्वर सिंह, ने जो है दी इंडियन नेशन का प्रकाशन शुरू करवाया था, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि झंडा गीत किसने लिखा है? तो जो झंडा गीत है ये लिखा गया है श्याम लाल पार्षद के द्वारा, श्याम लाल पार्षद के द्वारा लिखा गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1908 में बाल गंगाधर तिलक को जेल हुई, कितने वर्षों की जेल हुई थी? तो जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनको छः वर्षों की जेल हुई थी। कितनी? छः वर्षों की इनको जेल हुई थी और 1914 में ये रिहा हो गए थे, ठीक है, 1914 में रिहा हो गए थे। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किए? प्रथम भारतीय जिन्होंने स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किया, तो किसके द्वारा ग्रहण किया गया था? सी राजगोपालाचारी के द्वारा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो सी राजगोपालाचारी है इनका कार्यकाल 1948 से 50 के बीच में रहता है, जो स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल हैं। तो सी राजगोपालाचारी हैं, ये मद्रास के मुख्यमंत्री भी रहते हैं उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौवन के बीच में, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ चौवन के बीच में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कौन से प्रसिद्ध भारतीय गुरुदेव के नाम से जाने जाते हैं? तो रविन्द्रनाथ टैगोर जो हैं गुरुदेव के नाम से जाने जाते हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ में याद रखना है कि जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं उनको, रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है गीतांजलि एक बुक है, गीतांजलि बुक के लिए जो है इनको साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। फिर से बोल देते हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर को जो है 1913 में साहित्य के नोबेल पुरस्कार दिया गया था गीतांजलि बुक के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री थे, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किसके द्वारा मंदिरों में प्रवेश के अधिकार के मांग की प्रस्तुति के कारण 1899 में तिरुनेलवाली में भयंकर दंगे हुए थे? तो आपको याद रखना है कि नडार और मारवा समुदाय के बीच में संघर्ष हुआ था, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लिख देते हैं मारवा और नडार समुदाय के बीच में हुआ था, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया? तो सर्वाधिक योगदान जो है अरुणा आसफ अली ने दी। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ में आपको याद रखना है कि बाद में जो है अरुणा आसफ अली उन्नीस सौ अंठावन में दिल्ली की मेयर भी बनती हैं, दिल्ली की मेयर भी बनती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उनके मंत्रिमंडल को लिंग के नेताओं के हिंसक और असभ्य आक्रमणों के आगे आरक्षित छोड़ देंगे। वर्ष 1946 में यह बात किसने की? ये किसका कथन है? तो सरदार पटेल का। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगस्त 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता की, तो किसने की? पंडित मदन मोहन मालवीय ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पंडित मदन मोहन मालवीय ने। पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा जो है हिंदी और अंग्रेजी में हिंदुस्तान, द इंडियन यूनियन, अभ्युदय तथा लीडर का प्रकाशन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रंटियर गांधी का असली नाम क्या है? तो जो फ्रंटियर गांधी हैं इनका असली नाम है अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, अब्दुल गफ्फार खान, इन्हें लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता है, सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है, बादशाह खां के नाम से जाना जाता है। ये सारे नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? तो जो राजेंद्र प्रसाद हैं ये बिहार के रहने वाले थे, ठीक है, बिहार के। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा के जो है ये अध्यक्ष भी रहे हैं राजेंद्र प्रसाद, और साथ में भारत के पहले राष्ट्रपति भी रहते हैं राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामचंद्र शर्मा किस गांव से थे? तो जो रामचंद्र शर्मा है अमहरा गांव से हैं। किस गांव से हैं? अमहरा गांव से। ये जो अमहरा गांव है पटना में स्थित है, ठीक है, पटना में स्थित है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया? तो जो जगत नारायण लाल को जो है बांकीपुर जेल में भेजा गया था। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे और जयप्रकाश नारायण के सहयोगी थे जगत नारायण लाल, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो अभी तक Telegram group join नहीं किए आप लोग Telegram group जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो आपको अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और इसके बाद हम लोग ज्योग्राफी शुरू करेंगे, और आप लोग कमेंट करके एक बार ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में शांति और आपसी सहयोग स्थापित करने के लिए नेहरू जी ने कौन सा सिद्धांत प्रस्तुत किया? तो गुटनिरपेक्षता सिद्धांत प्रस्तुत किया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुटनिरपेक्षता जो आंदोलन है इसकी स्थापना कब की जाती है? तो 1961 में इसकी स्थापना की जाती है। भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और मिस्र के राष्ट्रपति कर्नल नासिर तथा यूगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो के सहयोग से जो है गुटनिरपेक्ष आंदोलन का गठन किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? तो जो राज विभाग है इसकी स्थापना जो है सरदार पटेल की अध्यक्षता में की गई, ठीक है। राज विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई? तो सरदार पटेल की अध्यक्षता में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो सरदार पटेल हैं इनके सचिव का नाम क्या है पता है आप लोग को? तो इनके सचिव का नाम है बीपी मेनन। क्या है? बीपी मेनन। और साथ में आपको याद रखना है कि जो सरदार पटेल हैं इनके द्वारा जो आपके देसी राजे रजवाड़े थे उनका भारत में विलय किया गया, उनका भारत में विलय किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में निम्नलिखित में से एक वर्चस्वशाली जाति नहीं था। तो भूमिहार तो था, राजपूत भी था, कायस्थ भी था, जबकि कुर्मी नहीं था, ठीक है, कुर्मी नहीं था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है कि देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका किसके द्वारा निभाई गई? अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा, ठीक है, अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा। जो अबुल कलाम आज़ाद है जो 1940 से 1946 तक जो है कांग्रेस के अध्यक्ष रहते हैं, 1940 से 1946 के बीच में। साथ में जो अबुल कलाम आज़ाद हैं इनके द्वारा इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक लिखी गई, इंडिया विंस फ्रीडम पुस्तक लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे, तो सी राजगोपालाचारी थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस साल रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? तो किस साल जो है रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? 1773 ईस्वी में, ठीक है, 1773 ईस्वी में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो है बंगाल के अंदर में जो है बम्बई और मद्रास को किया गया था। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये आपके बंगाल था, बंगाल के अधीन में बम्बई को और मद्रास को किया गया था रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत, ठीक है। साथ में आपको याद रखना है कि प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो वारेन हेस्टिंग। प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो वारेन हेस्टिंग था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया, तो कब पारित किया गया? 1973 में जो है रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? तो रेगुलेटिंग एक्ट ऐतिहासिक है, चार्टर एक्ट ये भी ऐतिहासिक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ये भी ऐतिहासिक है, जबकि protection of civil rights act जो है ये ऐतिहासिक नहीं है, ये हमारे संविधान के बाद बनने के बाद आता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में मीडिया को नियंत्रित करने के लिए एक्ट कब पारित किए गए? तो 1835, 67, 78 और 1908 में पारित किए गए। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1835 में जो है सर्वप्रथम प्रेस एक्ट लाया गया और 1867 में जो है प्रेस और पुस्तकों का पंजीकरण अधिनियम लाया गया और 1878 में जो है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना के क्रमशः सबसे करीबी वर्ष पहचानिए। तो जो कम्युनिस्ट पार्टी है इसकी स्थापना 1925 में और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, इसकी भी स्थापना 1925 में की जाती है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भारत की कम्युनिस्ट पार्टी है इसकी स्थापना कहाँ पर की जाती है? तो कानपुर में की जाती है। जबकि जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है इसकी स्थापना नागपुर में की जाती है, महाराष्ट्र के नागपुर में। और लास्ट क्वेश्चन आपका है कि Catherine Mayo, Aldous Huxley, Charles Andrews और विलियम डिग्बी के बीच आम रिश्ता क्या था? उन्होंने ब्रिटिश शासन के दौरान भारत की हालात पर टिप्पणियां लिखी थी, इसीलिए, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। History का जो है सारे क्वेश्चन समाप्त हो गए हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और मॉडर्न इंडिया तीनों आपके समाप्त हो गए हैं। और History से देखिए कब जो प्रीवियस क्वेश्चन आपको करीब हम लोग का पाँच दो सात वीडियो आया है, ठीक है, सात वीडियो। अगर आप सात वीडियो को देखते हैं तो आपको कम से कम यहाँ से डायरेक्ट डायरेक्ट आपको बता रहे हैं पच्चीस से तीस क्वेश्चन डायरेक्ट आपको यहाँ से पूछा जाएगा, पच्चीस से तीस क्वेश्चन, ठीक है। अगर आपको अभी भी विश्वास नहीं होता है तो आप फिर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा के देखिए, सारे क्वेश्चन को मैच करके देखिए कितना क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा History का यहाँ से। अब बाकी आप तो कुछ पढ़े ही होंगे, बाकी वहाँ से आप सारे क्वेश्चन को सोल्व कर लीजिएगा। लेकिन इस बात को आपको हम बता दें कि जो अगर चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम सोल्व करके नहीं जाएंगे एग्जाम हॉल में, तो अपने आप को एक तरीके से वो आफत में डाल रहे हैं, ठीक है। क्योंकि आप सभी लोग अगर रिजल्ट से चूकते भी होंगे तो ज़्यादा नंबर से नहीं चूकते होंगे, पाँच नंबर, चार नंबर, तीन नंबर, छः नंबर, तो काहे नहीं हम अच्छा कर लें, ठीक है। प्रीवियस ईयर सारे क्वेश्चन को आप लोग जरूर देखिए। अगर आप लोग सारे ईयर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं तो आपको एग्जाम में जो है करीब डायरेक्ट जो है यहाँ से कम से कम पूछे जाएंगे अस्सी क्वेश्चन। प्रीवियस जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका BPSC का, वहाँ से करीब पूछे जाएंगे अस्सी क्वेश्चन, ठीक है। तो आप तो यहाँ से अगर अस्सी क्वेश्चन पूछा जाएगा तो इसमें से आप सत्तर क्वेश्चन तो सही कर ही सकते हैं। और बाकी अगर करेंट हो जाएगा और साइंस हो जाएंगे, वहाँ से अगर आप चालीस क्वेश्चन भी सही कर दीजिएगा तो एक सौ दस नंबर आ जाएगा, ठीक है। इस बार कटअप थोड़ा ज़्यादा गया था, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा, ठीक है, हर बार ऐसा नहीं होगा, ठीक है। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.